आ, पहले मुझे बता दो कहाँ थे लास्ट कंटेंट अपना क्या था? गुड मॉर्निंग आज का अपना टॉपिक देखिए, उपेंद्र वज्रा छंद शायद हो चुका था, है ना? उपेंद्र वज्रा छंद हमने शायद लिख दिया था। कहाँ से स्टार्ट करनी है आज की क्लास? इंद्र वज्रा छंद कल हो चुका था, उपेंद्र वज्रा छंद का हमने लक्षण भी लिख दिया था, उदाहरण बाकी था, है ना? चलिए स्टार्ट करते हैं। छंद का नाम है उपेंद्र वज्रा, लक्षण लिख दिया था। उपेंद्र वज्रा छंद के लक्षण में क्या याद करना था? थोड़ा सा हिंट याद करते हैं। उपेंद्र वज्रा छंद का लक्षण क्या था कि अपन तो हिंदी में बात कर रहे थे, हिंदी में बात कर रहे थे कि उपेंद्र नाम के लड़के को अपन कह रहे हैं क्या, जा तू जा, और ततो यानी इसके बाद क्या ला, गाय ला, दो गाय ला। चलो बहुत अच्छी बात है, है ना? कितनी गाय ला, दो गाय ला। उपेंद्र वज्रा से अपन कह रहे थे उपेंद्र वज्रा जत जास ततो गौ, यानी कि हमें याद रखना है कि इंद्र वज्रा और उपेंद्र वज्रा छंद के लक्षण में और जो अपना सिंबल है उसमें इतना सा ही अंतर था <clears throat> कि दोनों ही छंदों में कितने कितने वर्ण हैं, ग्यारह। लेकिन इंद्र वज्रा छंद की स्टार्टिंग में एक गुरु आ जाएगा, जबकि उपेंद्र वज्रा छंद की स्टार्टिंग में क्या आ जाएगा, लघु आ जाएगा। दोनों में ही ग्यारह वर्ण हैं, दोनों के ही अंत में दो दो गुरु आते हैं, ठीक है। चलिए उपेंद्र वज्रा का लक्षण बाकी था, है ना? उपेंद्र वज्रा का लक्षण भी हो गया था। नेक्स्ट आ जाइए उपजाति छंद। ओके, एक छोटा सा रिवीजन चाह रही हूं मैं कल वाले मैप का। कल जो मैप बनाया था ना हमने, फास्टली जो डायग्राम बनाया था जिसमें बहुत सारे हमने शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट ट्रिक्स लिखी थी, उसका रिवीजन चाह रही हूँ, फास्टली बोलना है, ठीक है। सबसे पहले वर्णों से शुरू करते हैं। आठ वर्णों वाला छंद कौन सा है? ठीक है, अनुष्टुप छंद अष्टवर्णात्मक छंदः कः? अनुष्टुप छंदसी प्रतिचरणे पंचमः वर्णः अस्ति, षष्ठः वर्णः अस्ति, सप्तम वर्णः प्रथमे तृतीये च चरणे, सप्तम वर्ण सप्तम वर्णे द्वितीय चतुर्थे च चरणे। ठीक है, यहाँ तक बात हो गई थी। फिर हम बात कर रहे थे आगे कि आठ वाली बात हो गई, फिर हम बात कर रहे थे किसकी? ग्यारह की। एकादश वर्णात्मक छंदः के इंद्र वज्रा उपेंद्र वज्रा उपजाति। ग्यारह की बात हो गई, फिर आ गए बारह पे। बारह पे कौन कौन है? भुजंग का वंश द्रुत चलता है। भुजंग का वंश द्रुत चलता है, यानी कि कौन कौन? भुजंग प्रयात, वंशस्थ और ठीक है, द्रुत विलंबित। फिर हम आ गए थे कहाँ पर? बारह हो गया, इसके बाद आ गए थे कहाँ पर? तेरह पर। और तेरह का क्या था? रुचिरा तेरह प्रहर्षिणी, अर्थात रुचिरा और प्रहर्षिणी में तो कितने वर्ण होंगे? तेरह। ठीक है, इसके बाद हम लोग बात कर रहे थे किसकी? चौदह की। चौदह वर्णों पर कौन है? वसंत तिलका। ठीक है, चौदह पे वसंत तिलका के अतिरिक्त और कोई भी नहीं है। फिर बात कर रहे थे किसकी? पंद्रह की। पंचदश वर्णात्मक छंदः कह। और मालिनी में तो मालिनी मैंने कल भी बताया था, स्टार्टिंग कहाँ से होगी? बस बहुत है इतना। मालिनी छंद के प्रत्येक चरण में कितने वर्ण होंगे? पंद्रह, यानी कि कितने? पंचदश। और उसकी स्टार्टिंग तो मैंने कहा था मालिनी यानी कि मालन, मालिन जो कि फूल की केयर करती है, जिसका कि छोटा सा बगीचा है, वो आपको फूल तोड़ने देगी क्या? नहीं देगी। तो आपने कहा न न, यानी इसकी स्टार्टिंग कहाँ से? न न से। ठीक है, तो ये अपना कौन था? पंचदश वर्णात्मक छंद कौन था अपना? मालिनी। इसके बाद अपन बात कर रहे थे, पंद्रह की बात हो गई थी। फिर बात कर रहे थे अपन किसकी? सोलह की। सोलह पे कौन है? सोलह वर्ण, एक अनसीन लाइन में यदि कुल वर्ण कितने आते हैं? सोलह, तो वो अनुष्टुप के दो चरण होंगे। ठीक है, बीच में से आपको विभक्त करना है आठ के बाद। फिर एक से लेकर आठ तक में आपको क्या करना है? पांचवा लघु, छठा गुरु। फिर दूसरे चरण में भी पांचवा लघु और छठा गुरु। कॉन्सेप्ट क्लियर है? फिर अपन आ गए कहाँ पर? सत्रह पर। और सत्रह पर तो कौन है? खतरा। सत्रह यानी कि कौन? खतरा। और कहाँ के खतरे की बात कर रहे थे? हरी शिखर पर मंद चल। ठीक है, यानी कि कौन कौन से? सप्तदश वर्णात्मक छंदाहा के हरिणी शिखरिणी और मंदाक्रांता। ठीक है, हरि शिखर पर मंद चल। मैं कह रही हूँ कोई अनसीन लाइन है उसमें यदि ध्यान देना, कान खुले रखना, यदि कोई अनसीन लाइन तीन आ गई अचानक से, तीनों पे सत्रह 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 हैं, आपको जज करना है कि सत्रह पे यदि पहला वर्ण गुरु आया तो कौन सा छंद होगा?
सत्रह पे, तीनों सत्रह के हैं। सत्रह में सबसे पहले गुरु आ गया तो कौन? मंदाक्रांता। क्योंकि अपना ट्रिक ऐसा था ना, नियम, हरि शिखर पे मंद चल, मंद यानी मंदाक्रांता कहाँ था? लास्ट में था। और नियम का म भी कहाँ था? लास्ट था। फिर अपन बात कर रहे हैं कि यदि सबसे पहले अपन कोई अनसीन लाइन है, कुल वर्ण कितने हैं? सत्रह। और यदि अपने पास आ गया कौन? नगण, यानी कि लघु, पहला अक्षर लघु है, पहला अक्षर लघु है तो कौन? हरिणी। कंफर्म, बिना देखे काम हो रहा है। फिर अपन बात कर रहे थे कि न तो लघु है न गुरु है, यानी कि कौन आ गया? शिखरिणी छंद। ठीक है, बात हो गई सत्रह की, अठारह पे कुछ भी नहीं था। फिर बात कर रहे हैं किसकी? उन्नीस की। नवदश वर्णात्मक छंद कह शार्दुल विक्रीडितम। और शार्दुल विक्रीडितम छंद का प्रयोग कौन से किस प्रकार के श्लोकों में किया जाएगा? तो युद्ध और वीरता के वर्णन में, क्योंकि शार्दुल यानी शेर तो युद्ध भी करता है और वीर भी है। थोड़ा ट्रिकी तरीके से याद करवा दिया था आपको। फिर अपन बात कर रहे थे कहाँ की? इक्कीस, एक विंशति वर्णात्मक, एकोनविंशति और एक विंशति डिफरेंस है ना, याद रखना। इक्कीस वर्णों वाला एक विंशति वर्णात्मक छंद कह स्रग्धरा। और स्रग्धरा जो छंद है उसमें यति कितने वर्णों पर आती है? सात वर्णों पर, क्योंकि वहां तो अपना कोड वर्ड क्या था? त्रिमुनि। क्या था कोड वर्ड? त्रिमुनि। प्रत्येक, है ना, ऐसा कौन सा छंद है जहां प्रति सात वर्णों पर यति आएगी? तो स्रग्धराइए, सात सात सात। ठीक है, फिर अपन बात कर रहे थे अंतिम आर्या छंद की, और आर्या छंद तो एकमात्र कैसा छंद है? ठीक है, मात्रिक छंद है। मात्रिक छंद का अन्य नाम क्या था? जाति छंद था। बहुत अच्छा पढ़ रहे हो आप लोग, बहुत अच्छी प्रिपरेशन कर रहे हो। ठीक है, फिर अपन बात कर रहे थे कि आर्या छंद के प्रत्येक चरण के वर्णों की बात कर रहे थे, कि मात्राओं की बात कर रहे थे, कितना? बारह अठारह, बारह पंद्रह। यदि आपसे पूछा जाता कि आर्या छंद सी द्वादश मात्रा, आर्या छंद में बारह मात्राएं कस्मिन चरणे भवती? बारह अठारह बारह पंद्रह, बारह बारह कहाँ ही? पहले और तीसरे चरण में, है ना। आर्या छंद सी अष्टादश वर्णा कस्मिन चरणे। ठीक है, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, पूरा का पूरा चार्ट याद है, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, कोई हेडेक नहीं है। चलिए अपन बात कर रहे थे आज की क्लास की, और आज की क्लास कहाँ है अपनी? उपेंद्र वज्रा का लक्षण लिखना है, ठीक है ना। लक्षण लिख चुका थे। उपेंद्र वज्रा जत जास्त तो गौ, उदाहरण लिखना है, आ जाइए।
त्वमेव माता च पिता त्वमेव। शुरू हो जाइए। अनसीन लाइन है, छंद छांटना है। सबसे पहला स्टेप आपका क्या होना चाहिए? पूरे वर्ण गिनो। सबसे पहला स्टेप पूरे वर्ण गिनने हैं। सबसे पहला स्टेप है अपना क्या? पूरे वर्ण गिनने हैं। और पूरे वर्ण गिनने के बाद अपना स्टेप क्या था कि सबसे पहले पूरे वर्ण गिनने हैं। पूरे वर्ण गिनते हैं, चलिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। ठीक है, कितने वर्ण हैं? ग्यारह वर्ण हैं। ग्यारह वर्ण हैं तो सबसे पहले वाले पे अपन को क्या लगानी है? मात्रा लगानी है। सबसे पहले कौन दिख रहा है आपको? व। आधा वर्ण जो त है वो व में जुड़ेगा क्या? नहीं जुड़ेगा। यदि पीछे कोई आधा वर्ण है तो व में जुड़ जाता, लेकिन व तो अपना अकेला है। वह कैसा है वर्तमान में आपका? लघु है। ग्यारह वर्ण है, अपना कॉन्सेप्ट उतना ही रखो। ग्यारह वर्ण है, पहला वर्ण लघु यानी कि कौन? उपेंद्र वज्रा। ध्यान दीजिए, ग्यारह वर्ण होने पर पहला वर्ण आपका गुरु आता तो तो कौन सा हो जाता? इंद्र वज्रा। और लघु आया है तो कौन सा हो जाएगा? उपेंद्र वज्रा हो जाएगा। और ध्यान देना, लास्ट में अपन ने कहा था कि दो गुरु आने चाहिए, है ना? आगे से वैसे काम हो गया है, जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी देख लेते हैं। देखिए मैं, मैं यानी कि कौन? ए, ए पे क्या लगता है? गुरु। और मैंने कहा था विकल्प से हम व पे या अंतिम वर्ण पर भी अपन को लगाना पड़ेगा, तो सारे नियम यहाँ सेट हो रहे हैं, तो आपको पूरे पे मात्रा लगाने की आवश्यकता नहीं है। ग्यारह पे पहला लघु यानी कि उपेंद्र वज्रा, ग्यारह पे पहला गुरु यानी कि कौन? इंद्र वज्रा। शुरू कर दीजिए।
शुरू कर दीजिए। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, पूरे वर्ण कितने हैं? ग्यारह, और पहला कौन सा है? लघु। इतना ही करना है। बोर्ड पे आ जाओ जल्दी से, फास्टली बोर्ड पर आ जाइए। अब यदि अपन, ये तो एग्जाम की ट्रिक है कि हमें कम टाइम में राइट आंसर कैसे निकालना है। अब पूरा करके देखते हैं अपनी चॉइस के लिए। सबसे पहले वह यानी कि कौन? लघु में व मा ता च पी ता व, ठीक है। अब उपेंद्र वज्रा छंद का लक्षण है, ध्यान देना। ये किस छंद का लक्षण है? उपेंद्र वज्रा छंद का। और उपेंद्र वज्रा को तो अपन कह रहे थे कि जा तू जा, और क्या ला? दो गायें ला, ठीक है। यानी कि कौन? जगण तगण जगण, ठीक है। उपेंद्र वज्रा जत जास ततो गऊ, ये हमने याद कर लिया था, लेकिन मैं इस बार कुछ नया ट्राई करने के मूड में हूं कि बिना लक्षण याद किए भी, बिना मेहनत किए, बिना लक्षण याद किए भी क्या अपन परफेक्शन तक पहुंचते हैं, है ना। उपेंद्र नाम के लड़के को देखो, इंद्र तो कौन है? सबसे शक्तिशाली है, तो ग्यारह पे शक्तिशाली आ गया, यानी कि कौन? इंद्र वज्रा। और ग्यारह पे दी उपेंद्र, उपेंद्र कौन है? सामान्य बालक, नॉर्मल लड़कों का ही तो नाम होता है उपेंद्र। यदि ग्यारह पे कमजोर आ गया, लघु आ गया, तो कौन? उपेंद्र। और उपेंद्र नाम के लड़के को एक ऑर्डर दिया था कि जा तू जा और दो गायें ला, तो जा तू जा यानी जगण तगण और जगण, तो क्या ये जगण है? जगण यानी अपना कौन? जज। जगण यानी अपना कौन? जज। और जज तो कौन था? आईएएसआई। याद किया था कल, जज तो आईएसआई मार्क देता है ना। फिर अपन बात कर रहे थे तगण, तगण यानी ताराज या माँ ताराज, सही बैठ रहा है। फिर अपना कौन? वापस जगण यानी आईएसआई, अंत में दो गुरु, बिल्कुल सेट बैठ रहा है। अरे समझ में? तो मैं तो आपसे मना करूंगी कि कितने भी आचार्य कर चुके हो, कितने भी गोल्ड मेडलिस्ट हो, तो भी एक कंपटीशन एग्जाम में आपको कम समय में अपना टैलेंट दिखाना है। अरे समझ में? आप ऐसा नहीं कि पूरे पे मात्रा लगाते चलें। ग्यारह है, पहला वर्ण लगाया, लघु आया, डिक्लेयर कर दो उपेंद्र वज्रा, गुरु आया, डिक्लेयर कर दो इंद्र वज्रा, दैट्स ऑल। पूरे पे लगाएंगे टाइम जाएगा। ये टाइम हम साइको के उन डिफिकल्ट क्वेश्चंस में लगाएं जो कि हमें समझ नहीं आ रहे हैं। ये टाइम हम ग्रामर के उन चीजों में लगाएं जहां हमें जोड़ तोड़ करके कंक्लूजन करके आंसर्स निकालने आ रहा है, समझ में? तो ये टाइम बचाने वाली चीजें हैं। बढ़े आगे, इसकी बात करते हैं, फास्टली मेरे साथ ही रहना। देखो कल एक क्लास ऐसी होने वाली है आपकी, आज सारा का सारा छंद समाप्त कर रहे हैं, बहुत अच्छे से पढ़ के रिवीजन करके छोड़ेंगे। कल ऐसा होगा, एक चैलेंज लेंगे अपन, एक चैलेंज लेंगे और बहुत सारे अनसीन एग्जाम्पल आपके सामने आएंगे और उस चैलेंज के अकॉर्डिंग सिर्फ वन सेकंड ही मिलेगा। यानी कि आज आपको एक घंटा घर पे थोड़ा सा रीड आउट करके आना है कि मैम ने क्या ट्रिक्स बताई थी ना। लर्निंग मैं नहीं कह रही हूँ, लर्निंग मेरी अपनी है, आप केवल थोड़ा सा समझ के आइएगा ताकि अनसीन लाइन मिलेगा और टाइम के अकॉर्डिंग अपन फास्टली उसको करेंगे। क्या वन सेकंड में हुआ? ठीक है, नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट। आ रहा है समझ में? खेलोगे ऐसा खेल? खेलोगे ना? तो वो जो है यहाँ पर वन वन सेकंड में करके खत्म करने हैं सारे के सारे। शुरू करें आज? कल उसके लिए चैलेंज के लिए एक्सेप्ट, एक्सेप्ट करो चैलेंज और उसके लिए रेडी रहना बिल्कुल। कहाँ बात कर रहे हैं? नंबर दो की बात कर रहे हैं। अब देखो सबसे पहले गण लगाने हैं, मात्राएं लगानी, फास्टली आप बोलेंगे। अ कौन है? लम कौन है? म, ही, पा, ल, त, व। क्लियर? बहुत अच्छा, मैं देखना चाह रही थी आप क्या बताते हैं, बहुत शानदार। ठीक है, महीपाल, गुरु, ल आपका कौन है? लघु, त कौन है? लघु, व आपका कौन है? गुरु। क्यों? क्योंकि संयुक्त व्यंजन आ गया है। श्र अपने आप में कौन? लघु, में, और ये तो अंत में क्या है? विकल्प है। क्लियर? उपेंद्र वज्रा को कह रहे हैं जा, यानी जगण। जगण तो अपना कौन है? जज। फिर कौन है? तारा ज, बिल्कुल सेट बैठ रहा है। फिर अपना कौन? वापस जगण, यानी कि आईएसआई, अंत में दो गुरु। इतना करना ही नहीं था, इतना नहीं करना है। पूरे अक्षर गिनने थे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह। पहला कौन है? अ, अ यानी लघु। आंसर निकाल दीजिए कौन? उपेंद्र वज्रा। आया समझ में? एग्जाम में वही पैटर्न अपनाना है, शॉर्ट वाला। बढ़े आगे फास्टली। हो चुका होगा। एकादश वर्ण और प्रथम वर्ण आपका आना चाहिए लघु, यही है कौन? उपेंद्र वज्रा। यदि आपसे पूछा जाए, ध्यान दीजिएगा, यदि आपसे पूछा जाए कि अंते, अंते यानी कहां पर? अंत में, अंत में गुरुद्वयम कस्मिन छंदसी आयति, उपजाति। इंद्रवज्रा, उपेंद्र वज्रा और उपजाति भी तो होगा, क्योंकि इंद्रवज्रा और उपेंद्र वज्रा के योग से ही तो कौन बना है? उपजाति बना है ना। क्वेश्चन लिख दीजिए। अंते गुरुद्वयम, अंते गुरुद्वयम कस्मिन छंदसी आयति। अंते गुरुद्वयम, गुरुद्वयम अनुस्वार कस्मिन छंदसी आयति। छंदसी की मात्रा छोटी है ना, हलंत वाले शब्दों के सप्तमी एक वचन में छोटी ई रहती है। अंते गुरुद्वयम कस्मिन छंदसी आयति, अंत में दो गुरु किस किस छंद में आते हैं? कौन? इंद्रवज्रा, उपेंद्र वज्रा और उपजाति। जगह छोड़ना और भी आ रहे हैं आगे, जगह छोड़ना और भी आ रहे हैं, है ना? बढ़े आगे। इंद्रवज्रा हो चुका था, उपेंद्र वज्रा हो चुका है, नेक्स्ट आ जाइए उपजाति छंद। अनंत रोदिरित लक्ष्म भाजौ पादौ यदीय उपजातयस्ताः। इत्थम कीलान्यास्वपि मिश्रितासु।
उपजाति छंद। लक्षण लिख दिया होगा, आगे बढ़ें। उपजाति छंद की क्या विशेषता है कि इसके अन्य नाम हैं। इसके अन्य नाम या उपनाम क्या है? संयुक्त छंद, युगल छंद और मिश्रित छंद। संयुक्त छंद, युगल छंद और मिश्रित छंद कौन सा है? क्लियर? क्वेश्चन आ जाए, निम्नांकित में से किस छंद को संयुक्त छंद, युगल छंद और मिश्रित छंद कहते हैं? उपजाति छंद। स्पष्टीकरण लिखे हैं, स्पष्टीकरण लिखे हैं। प्रत्येक चरण में उपजाति छंद की बात कर रहे हैं, प्रत्येक चरण में एकादश वर्ण, प्रत्येक चरण में एकादश वर्ण यानी कि ग्यारह वर्ण, प्रत्येक चरण में एकादश वर्ण। फिर लिखें, इस छंद के कोई दो चरण, इस छंद के कोई दो चरण, इस छंद के कोई दो चरण इंद्रवज्रा, इस छंद के कोई दो चरण इंद्रवज्रा एवं अन्य कोई दो चरण, एवं अन्य कोई दो चरण, अन्य कोई दो चरण उपेंद्र वज्रा छंद के लक्षणों से, कोई दो चरण इंद्रवज्रा एवं अन्य कोई दो चरण उपेंद्र वज्रा छंद के लक्षणों से घटित होते हैं, लक्षणों से घटित होते हैं। बढ़े आगे, इसके बाद हम बात कर रहे थे कि इसी कारण यह छंद कैसा कहलाता है? मिश्रित, युगल और संयुक्त छंद कहलाता है। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़े, उदाहरण लक्षण हो चुका है इसका, उदाहरण पे आ जाइए।
ते मर्त्य लोके भुवि भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। नीति शतकम का एक श्लोक है, जिस मनुष्य के पास ये शाम न विद्या न तपो न दान, है ना, सुना होगा, जिसके पास विद्या तप दान शील गुण ये सब नहीं है, वे तो मर्त्य लोके यानी इस पृथ्वी पर भारभूता, भार के समान है। मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति, मनुष्य के रूप में मृग ही विचरण कर रहे हैं, अर्थात जानवर घूम रहे हैं। अनसिन लाइन है, छंद छांटना है। सबसे पहला स्टेप क्या रहेगा? वर्ण गिनने। बोर्ड पर आ जाओ जल्दी से, वर्ण गिनने है ना, शुरू हो जाओ, काउंट करें फास्टली। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, बिल्कुल ठीक। नेक्स्ट, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, बिल्कुल ठीक, ग्यारह है। पहला वर्ण क्या है? पहला है ते। ते यानी कौन? ए। ए यानी कौन? गुरु। पहला कौन? म। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहला यहाँ पर क्या आ रहा है अपना? म। म यानी कि कौन? म यानी कि कौन आपका? लघु। बस यही काम खत्म हो गया। आ रहा है समझ में? ग्यारह पे एक आ गया गुरु और एक आ गया लघु। जो गुरु है वो कौन होगा? क्योंकि इंद्र तो बहुत शक्तिशाली है, ताकतवर है, तो वो तो गुरु कहलाएगा। जो लघु है वो तो सामान्य बालक है, सामान्य बालक अपना कौन है? ठीक है, ग्यारह पे एक इंद्र वज्रा, एक उपेंद्र वज्रा आ गया, यानी कि कौन? उपजाति छंद। ठीक है, पूरे का हेडेक लेना ही नहीं है। बढ़े आगे।
शुरू से बात करें, अनुष्टुप समाप्त हो गया बहुत अच्छे से। प्रत्येक चरण में आठ वर्ण, पांचवा लघु, छठा गुरु, सातवां आगे बढ़ा और पीछे छोटा। ग्यारह की बात करें, ग्यारह पे कौन कौन थे? इंद्र वज्रा, उपेंद्र वज्रा और उपजाति। इंद्र वज्रा का लक्षण था स्यात इंद्र वज्रा यदि तौ जगौ गह। ठीक है, उपेंद्र वज्रा का था उपेंद्र वज्रा जत जास ततो गौ। उपजाति मिश्रित छंद, युगल छंद या संयुक्त छंद, कोई दो चरण। एग्जाम में जनरली एक लाइन आती है और एक लाइन से ही आपको छंद छांटना होता है, किंतु यदि कहीं दो लाइन आ जाती हैं, हमें तो बहुत इजी प्रोसेस से काम करना है कि पूरे वर्ण गिनने कितने, ग्यारह। पहले एक पे लघु और एक पे गुरु आ गया, यानी कि कौन, उपजाति। सबसे जल्दी खत्म होने वाले टॉपिक ग्रामर के ही है। शिक्षण विधियों को पढ़ने में और समझने में ज्यादा टाइम लगता है। बहुत ट्रिकी तरीके से ग्रामर पढ़ रहे हैं, यहाँ सबसे कम समय लगेगा, जबकि दूसरे बच्चों को ग्रामर में ज्यादा टाइम लगेगा। आ रहा है समझ में? दूसरे बच्चों को ग्रामर में ज्यादा टाइम लगेगा, हम ग्रामर का टाइम बचा के जीके में डालेंगे। बढ़े आगे। इंद्र वज्रा, उपेंद्र वज्रा, उपजाति, यानी कि ग्यारह की बात समाप्त हुई। अब बात कर रहे हैं किसकी? बारह की, द्वादश वर्णात्मक की बात कर रहे हैं। और बारह पे तो अपने पास क्या क्या छंद हैं? भुजंग का वंश द्रुत चलता है, यानी कि भुजंग प्रयात छंद, वंशस्थ छंद और द्रुत विलंबित छंद। ठीक है, सबसे पहले अपन बात करते हैं वंशस्थ छंद की। अपन बात कर, किसकी कर रहे हैं? वंशस्थ छंद की। वंशस्थ छंद का नाम कुछ बदल दिया था अपन ने कल। वंशस्थ छंद का नाम क्या रख दिया था? वंशस्थज। यानी कि अपन ने वंशस्थ छंद का नाम बदल के क्या रख दिया था? वंशस्थज। यानी कि आपको याद करना है इसका लक्षण। जतौ तो वंशस्थ मुदिरितम जरऊ, हडेक लेना ही नहीं है हमें। वंशस्थ ज, ज यानी कौन? जतौ जरऊ। बहुत शॉर्ट ट्रिक से काम किया था। वंशस्थ ज यानी कौन? जतौ जरऊ। कुछ भी याद नहीं करना बीच वाला।
बोर्ड पे आ जाओ। ये जो एक्स्ट्रा लिखा है उसका क्या मतलब है? वंशस्थ तो कहलाता है जगण तगण जगण रगण, तो अपन तो शॉर्ट में काम करेंगे। वंशस्थ ज, वंशस्थ का नाम ही ऐसे बोलना है, वंशस्थज, तो ज मिल गया अपन को क्लू में। फिर अपन क्या बात करेंगे? जतऊ जरऊ, ये इतना लिखने की जरूरत ही नहीं है। प्रश्न बनेगा तो क्या बनेगा? जतऊ जरऊ कस्मिन छंदसी आयति, है ना। जगण तगण जगण रगण किस छंद में आएंगे? तो अपना तो जतऊ जरऊ याद है हमें। बढ़े आगे, जतऊ तो वंशस्थ मुदीरितम जरऊ। आगे बढ़े। प्रत्येक चरण में द्वादश वर्ण, प्रत्येक चरण में द्वादश वर्ण, द्वादश यानी कितना? बारह। प्रत्येक चरण में द्वादश वर्ण, बारह वर्ण। फिर लिखें क्रमानुसार, दूसरा पॉइंट लिखें क्रमानुसार जगण तगण जगण रगण, क्रमानुसार जगण तगण जगण रगण रहते हैं। क्रमानुसार आराम से देख के बात करते हैं। जगण तगण जगण रगण रहते हैं। प्रत्येक चरण में बारह वर्ण होंगे, क्रमानुसार जगण तगण जगण रगण रहते हैं। कुछ भी स्पेशल बात नहीं, कोई भी यति नहीं आई। यति अपनी शुरू होती है पंद्रह से। पंद्रह पे कौन बैठा हुआ है? और मालिनी तो स्टार्टिंग में क्या कहती है? बस बहुत है इतना, है ना। यति स्टार्ट होगी पंद्रह से, याद रखना, इससे पहले कोई भी यति नहीं है। जतऊ जरऊ हो चुका है। उदाहरण पे आ जाइए। भवंती नम्राः तरवः फलोद्गमे नवाम्बुभिः भुवि विलंबिनो घनाः।
जल्दी से बोर्ड पर आ जाएं, जल्दी से बोर्ड पर आ जाएं। क्या काम करना है देखो, तीनों की बात कर रहे हैं। भुजंग प्रयात का क्या ट्रिक थी कल? भुजंग प्रयात की कल क्या ट्रिक थी? भुजंग प्रयात में तो कौन आएगा? य आएगा। और कितनी बार आएगा? बस ये हो गया, चार बार कौन आएगा? य, यानी कि यगण से स्टार्टिंग थी। वंशस्थ का नाम कल क्या था? वंशस्थ ज, यानी स्टार्टिंग में कौन आएगा? जगण आएगा। जगण यानी जज और जज यानी आईएसआई। द्रुत विलंबित का नाम कल क्या था? द्रुत विलंबित न। कोई भी काम जल्दी जल्दी करना चाहिए, द्रुत यानी जल्दी जल्दी, तो कोई भी काम जल्दी जल्दी करना चाहिए क्या? न यानी कि नहीं, तो द्रुत विलंबित न, और नगण यानी कि कौन? लघु। ठीक है, हमें सिर्फ इतना करना है, पूरे अक्षर गिनने गिनते चलिए। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। ठीक है, पूरे वर्ण कितने आ गए अपने पास? बारह। बारह पे सबसे पहले क्या है? सबसे पहले है भ यानी कि लघु। ठीक है, सबसे पहले भ यानी कि कौन? लघु। व यानी कि कौन? गुरु, क्योंकि आधा न पीछे है। और ती यानी कि कौन? लघु। कौन आ गया अपना? जज। कौन आ गया अपना? जगण। जगण यानी कौन? जज। बारह पे जज आ गया यानी कि कौन? वंशस्थ। कंफर्म, पीछे तक जाना ही नहीं है। आ रहा है समझ में? पीछे तक जाना ही नहीं। फिर एक और नेक्स्ट ट्राई करते हैं। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। ठीक है, बारह वर्ण आ गए हैं। बारह वर्ण पर तीन ऑप्शन मिल सकते हैं हमें। अब देखते हैं क्या है यहाँ पर। सबसे पहले बात करते हैं न की, न यानी लघु, वा यानी कि गुरु, बु यानी कि लघु। I S I, I S I तो अपना कौन है? जगण। जगण यानी कौन? जज। बारह पे जगण है, वंशस्थ ज। अरे समझ में? बारह पे कौन है? वंशस्थ ज, जगण है। तो सही आंसर क्या है? वंशस्थ छंद। बढ़े आगे, सारी मात्राएं नहीं लगानी है। और हजारों जगह कोई चीज चेक करने के बाद ही मैं आपको पढ़ाती हूँ। हर चीज मेरी एक्सपेरिमेंट की हुई है, हर ट्रिक हजारों बार एक्सपेरिमेंट करके ही आपके सामने नियम बना के लाती हूँ मैं। इसलिए आपको सोचने की जरूरत नहीं है किसी और में कैसा होगा। ये कर लिया हमने वो काम, खूब साल बिगाड़ दिए। जो सत्रह सालों में हमने कमाया ना, सत्रह साल हजारों घंटे, वो आपको तीन महीने में मिल रहा है। आ रहा है समझ में? सत्रह साल हजारों घंटे हजारों दिन, उनका कैलकुलेशन आपको थ्री मंथ में मिल रहा है। आपको नहीं बिगाड़ने अब घंटे और दिन, है ना। बढ़े आगे।
भुजंग प्रयात छंद कोई हेडेक नहीं, बहुत अच्छे से आ रहा है। सॉरी, वंशस्थ छंद की बात कर रहे थे। वंशस्थ छंद में क्या है? बारह वर्ण, और वंशस्थ का तो नाम क्या था? वंशस्थ ज। बारह पे यदि जगण आ रहा है यानी कि कौन सा अपना, ठीक है, सारे लगाने की जरूरत नहीं है। हम बात कर रहे हैं द्रुत विलंबित की। द्रुत विलंबित का नाम रख दिया था द्रुत विलंबित न, ठीक है, कोई भी काम जल्दी जल्दी नहीं करना चाहिए, द्रुत न, जल्दी जल्दी नहीं। अच्छा वो कल वाली बात सुना दो, सहसा विदधीत न क्रियाम अविवेकः परम आपदाम पदम। कौन कह रहा है ऐसा? कौन कह रहा है ऐसा? भारवी कह रहे हैं। कहाँ कह रहे हैं? किरातार्जुनीयम में कह रहे हैं। सेकंड ग्रेड है बच्चों, खूब तरफ नजर रखनी पड़ेगी। ग्रामर पढ़ते पढ़ते साहित्य में भी घुसेंगे। साहित्य जब पढ़ा तो साहित्य से ग्रामर में भी आए थे, है ना। किरातार्जुनीयम में कौन कह रहा है? भारवी कह रहे हैं कि कोई भी काम जल्दी जल्दी नहीं करना चाहिए, सहसा विदधीत न क्रियाम अविवेका सुक्ति आती है। द्रुत विलंबित छंद न आएगा। द्रुत विलंबित न यानी कि आपको करना है नभौ भरौ। द्रुत विलंबितम आह, द्रुत विलंबित कहलाता है। आह आहू ऐसे सुने होंगे वर्ड आपने। आह यानी कहना। द्रुत विलंबित आपने ऐसा सुना होगा आज तक, द्रुत विलंबित माह, है ना। आपको माह का हेडेक लेने नहीं है। द्रुत विलंबितम आह, द्रुत विलंबित कहलाता है कौन? नभौ भरौ। हमें ये एक्स्ट्रा वर्ड्स की तो बात करनी नहीं है, माइंड में खाली स्पेस रहने देना है। द्रुत विलंबित न, न से कौन? नभौ भरौ। न यानी नगण, भ यानी भगण, भ यानी भगण और र यानी रगण। आगे बढ़ो, स्पष्टीकरण लिखे हैं। प्रत्येक चरण में द्वादश वर्ण, प्रत्येक चरण में द्वादश वर्ण, क्लियर? प्रत्येक चरण में द्वादश वर्ण तथा क्रम से, प्रत्येक चरण में द्वादश वर्ण तथा क्रम से नगण भगण भगण रगण, नगण भगण भगण रगण रहते हैं। क्रम से नगण भगण भगण रगण रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए, उदाहरण पे आ जाइए। अभिमुखे मयि संहृतम इक्षितम हसितम अन्य निमित्त कथोदयम। कोई बताएगा कौन सी बुक का है ये श्लोक? अभिमुखे मयि संहृतम इक्षणम हसितम अन्य निमित्त कथोदयम विनय वारित वृत्ति अतः तया न च विवृतो मदनो न च संवृतः। कौन सी बुक का हो सकता है? अभिज्ञान शाकुंतलम। आ रहा है समझ में? अभिज्ञान शाकुंतलम का श्लोक है। यहाँ पर नायिका शकुंतला दुष्यंत को देख रही है और जब दुष्यंत की नजरें शकुंतला पे पड़ती है तो शकुंतला कहीं और किसी काम में एंगेज होने का नाटक कर रही है। आ रहा है समझ में? ठीक है, तो ये एक अच्छा सा सीन है, उसका एक श्लोक है। बोर्ड पर आ जाइए, फास्टली वर्ण गिनने शुरू कर लें। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। ठीक है, नेक्स्ट। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। म हलंत इसलिए नहीं गिन रहे, ठीक है ना। बारह, बारह में यदि कौन आ रहा है? द्रुत विलंबित न। न यानी पहले कौन आ जाएगा? नगण। तो अपना कौन सा? द्रुत विलंबित छंद। नगण यानी कि कौन सा? तीनों लघु, सर्वत्र लघु। एग्जाम में प्रश्न आएगा, सर्वत्र लघु वर्णाः कस्मिन् गणे भवति? सर्वत्र गुरु वर्णाः कस्मिन् गणे? अब तो आप क्वेश्चन पूछने का क्वेश्चन भी नहीं पूरा करने दे रहे मुझे, है ना? चलिए कहाँ तक बात कर रहे थे? हमें कहना है कि द्रुत विलंबित होगा तो बारह पे न आएगा, बारह हो गए न आ रहा है क्या? देखो लघु लघु और लघु, बिल्कुल सही बात है। ह में कौन है? लघु लघु और लघु, बारह पे तीनों लघु आ रहे हैं, यानी कि कौन? नगण। आगे बढ़े, आप स्वयं सॉल्व करें। इतर पाप फलानी यदृच्छया, इतर पाप फलानी यदृच्छया। बहुत फास्टली शुरू हो जाओ। पूरे वर्ण कितने? काउंट करो, पूरे वर्ण कितने हैं? स्टार्टिंग के तीन में क्या आ रहा है देखो, स्टार्टिंग के तीन में क्या आ रहा है? लघु लघु आ रहा है। छंद का नाम घोषित कर दो, कौन? द्रुत विलंबित छंद। ठीक है, थोड़ा फास्ट ही करना है, कल चैलेंज एक्सेप्ट करके काम करेंगे। बढ़े आगे। अब बात कर रहे हैं किसकी? बारह पे कौन थे? द्रुत विलंबित, भुजंग प्रयात और वंशस्थ। भुजंग प्रयात बाकी है ना। भुजंग प्रयातम भवेद य चतुर्भि।
एक ही बात है। भुजंग प्रयातम भवेत य चतुर्भी, भुजंग प्रयात छंद में भवेत य, य होना चाहिए। कितनी बार? चतुर्भी यानी चार बार। या फिर नीचे वाला देख लीजिए, भुजंग प्रयातम चतुर्भी य कार्य, भुजंग प्रयात में तो चतुर्भी यानी चार बार यकार आता है। यकार यानी कार यानी, जैसे मैंने कहा अकार, अकार यानी कौन? कार यानी वर्ण। यदि मैंने कहा सेकंड ग्रेड का क्वेश्चन है, अकारः, इसमें कार शब्द का क्या तात्पर्य है? अकारम चकारम लकारम, कार यानी कौन? वर्ण, अवर्ण। ठीक है। भुजंग प्रयातम चतुर्भी य कार्य, भुजंग प्रयात छंद में तो चतुर्भी यानी चार बार कौन आएगा? यकार, यकार यानी कौन? यवर्ण आएगा। ठीक है, आगे बढ़े। स्पष्टीकरण, स्पष्टीकरण लिखें। द्वादश वर्णात्मक छंद है, यह द्वादश वर्णात्मक छंद है, यह द्वादश वर्णात्मक छंद है, यानी इस छंद के प्रत्येक चरण में कितने वर्ण आएँगे? बारह। यदि प्रति चरणे ना पूछे तो क्या करेंगे आप? प्रति चरणे शब्द नहीं आएगा तो क्या करेंगे? इंटू चार कर देंगे ना। यदि पूछे भुजंग प्रयात छंदसी प्रति चरणे कति वर्णा तो द्वादश। यदि पूछे भुजंग प्रयात छंदसी कति वर्णा प्रति चरणे नहीं हो तो इंटू चार कर देंगे। बहुत नॉर्मल सी बात है, कई बार बताया है। ठीक है, यह द्वादश वर्णात्मक छंद है। दूसरा लिखे क्रमानुसार, क्रमानुसार चार बार यगण प्रयुक्त होता है। क्रमानुसार चार बार यगण प्रयुक्त होता है।
महेशः सुरेशः परेशः परात्मा। दिनेशो निशेषो युगेशो असि देवः। स्टार्ट करें। पूरे वर्ण गिनने हैं, आ जाइए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। इसी प्रकार। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। क्लियर? अवग्रह को नहीं गिनना है। एक विशेष बात याद रखनी है, अवग्रह को न तो गिना जाएगा और न अवग्रह पे चिन्ह लगेगा। लिख दीजिए, अवग्रह को कोई इफ़ेक्ट नहीं, कोई रोल ही नहीं इसका। लिखें, अवग्रह को छंद गणना में, जहाँ नियम चल रहे थे ना आपके, वहीं लिख दीजिए, अवग्रह को छंद गणना में नहीं गिना जाता। अवग्रह को छंद गणना में नहीं गिना जाता। जब छंदों के वर्णों की गिनती करेंगे तो उस गणना में नहीं गिना जाता। तथा कोई मात्रा अवग्रह को छंद गणना में नहीं गिना जाता। तथा कोई मात्रा भी नहीं लगती। तथा कोई मात्रा भी नहीं लगती। देखो ये है ही नहीं, ये बात है। न तो इसको गिना जाएगा, न मात्रा लगेगी, न ये आगे वाले और पीछे वाले को किसी को इफ़ेक्ट करेगा। कंफर्म है? चलिए आगे बढ़ जाइए। देखिए बोर्ड पर आ जाइए फास्टली, कब क्या करना है। सबसे पहले हम कह रहे हैं कि बारह हैं, बोर्ड पर आइए। बारह में यदि लघु आता स्टार्टिंग में तो क्या करते? बारह में यदि नगण आता, चलिए ऐसे बात करते हैं, बारह में यदि स्टार्टिंग में नगण आता तो क्या करते? द्रुत विलंबित न, कंफर्म है। बारह पे यदि क्या आ जाता आपका वंशस्थ ज यानी कि कौन? आइए साई, वंशस्थ ज है ना, तो अपन क्या करते हैं? आइए सही। लेकिन न नगण है न जगण है आपका, तो आपका क्या हो जाएगा? भुजंग प्रयात हो जाएगा। ठीक है, अब देखो भुजंग प्रयात में क्या आना चाहिए? भुजंग प्रयातम भवेद य चतुर्भी, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए? यगण। और यगण भी कितनी बार? चार बार। यगण यानी य माता, कंफर्म है? लघु गुरु गुरु चार बार रिपीटेड चाहिए। फास्टली आप बोलेंगे ना, म हे शह सु रे शह प प रे शह प रा मा। ठीक है, इसी प्रकार नीचे वा एक सेकंड, हाँ ओके, गुरु गुरु है ना, लघु गुरु गुरु, रे में क्या आएगा? गुरु। इसी प्रकार फास्टली आप अपनी कॉपी में सेकंड वाला लगाएं। ठीक है, फर्स्ट लगा दिए हैं, सेकंड वाला आप लगाइए। मात्राएं लगा दी। लघु गुरु गुरु क्रमानुसार आ रही है। कस्मिन छंदसी क्रमानुसार यगणः भवति, किस छंद में क्रमानुसार यगण आता है? और कोई गण की बात ही नहीं कर रहे हैं, क्रमानुसार क्या आता रहेगा? यगण ही आता रहेगा, तो कौन सा हो जाएगा? भुजंग प्रयात। देखिए बारह की बात खत्म हो गई, बारह पे भुजंग प्रयात, वंशस्थ और द्रुत विलंबित थे, बारह की बात समाप्त हो गई। तेरह की बात हम लोग बिल्कुल लास्ट में करेंगे। अरे समझ में, तेरह की बात हम लोग बिल्कुल लास्ट में करेंगे। रुचिरा और प्रहर्षिणी दोनों फर्स्ट ग्रेड लेवल की बात है, वो हम बिल्कुल लास्ट वाले टॉपिक में करेंगे, है ना। अभी हम सेकंड ग्रेड और REET लेवल का कॉम्बिनेशन लेकर चल रहे हैं। तो चलिए अपन बात कर रहे थे, आपको यदि फर्स्ट ग्रेड में भी आज तक पूछा तो नहीं गया है, लेकिन त्रयोदश वर्णात्मक कौन है? तो रुचिरा और प्रहर्षिणी, इतना ही अभी याद रखना है ना, REET और सेकंड ग्रेड के अकॉर्डिंग। चलिए कहाँ बात कर रहे थे, चौदह पे आ जाते हैं। चौदह पे कौन सा छंद है आपका? वसंत तिलका। चलिए वसंत तिलका छंद चौदह वर्ण, इसको कहेंगे चतुर्दश वर्णात्मक छंद कह। चौदह वर्णों वाला छंद कौन सा है? आ रहा है समझ में? चौदह वर्णों वाला छंद कौन सा है? तो वसंत तिलका। आगे बढ़े, लक्षण। उक्ता वसंत तिलका तबजा जगौगह। उक्ता वसंत तिलका तभजा जगौगह। उक्ता वसंत तिलका तबजा जगौगह। मैं यहाँ पर भी कहूँगी लक्षण याद नहीं करना है। फिर आप पूछेंगे तबजा जगौगह कस्मिन छंदसी आयति, ऐसा दे दिया तो हमें कैसे पता चलेगा, है ना? तो चलो बात करेंगे ना। लक्षण लिख दिया है बाई दिवे। प्रश्न कितने बन सकते हैं और हर एक प्रश्न का आंसर है क्या अपने पास? सबसे पहला प्रश्न ये है कि चतुर्दश वर्णात्मक छंद कह तो ठीक है, ये आया तो दे देंगे। हमने लक्षण याद नहीं किया, चलो बिना लक्षण याद किए जुगाड़ से कैसे काम करेंगे वो बताती हूँ। बोर्ड पर आ जाओ। त यानी तगण, प्रत्यय प्रत्येक गणे कस्मिन वर्णाः भवन्ति? एक गण में कितने वर्ण होते हैं? एक गण में तीन वर्ण। बोर्ड पे आ जाओ, सब कुछ छोड़ के, है ना। ये कौन सा गण है? तगण, भगण, जगण, जगण और दो गुरु। अब देखो तगण यानी कितने वर्ण? तीन। ये भगण यानी कितना? तीन। जगण यानी कितना? तीन। फिर जगण यानी कितना? तीन। तीन तीन छह, तीन नौ, बारह। बारह और दो, बस चौदह पे तो एक ही बैठा है। बिना लक्षण के काम हो सकता है क्या? हो सकता है ना। तो क्यों तबजा जगऊ और ननम रस ऐसा क्यों करें हम? हाँ है समझ में? जब जुगाड़ से काम चल सकता है, क्योंकि बच्चों एक दो हो ना तो हम याद करें। महासागर आ रहा है पूरा का पूरा, पूरी लघु सिद्धांत कौमुदी अपने हाथ में आने वाली बहुत जल्दी आ रहा है समझ में। तो इतनी चीजें जहाँ कंटेंट याद करने के बिना और कोई सहारा होगा ही नहीं, वहाँ तो करना ही पड़ेगा। वहाँ तो मैं भी कहूँगी कि बच्चों ये करना ही पड़ेगा, लेकिन जहाँ स्किप कर सकते हैं ना वहाँ करेंगे हम लोग, ठीक है, टाइम बचेगा। बढ़े आगे। उक्ता वसंत तिलका तबजा जगऊ गह।
यदि उसने पूछा तबजा जगौगह इति क्रमेण कस्मिन छंदसी आई थी, ऐसा क्रमानुसार किस छंद में आता है, तो वहीं से कैलकुलेशन शुरू कर दो। चौदह हो गए और चौदह पे तो कौन आएगा? वसंत तिलका आएगा। अब एक और प्रश्न बनता है, कौन सा? अंते गुरुद्वयम। आ रहा है समझ में? अंते गुरुद्वयम कस्मिन छंदसी आई थी? इंद्र वज्रा, उपेंद्र वज्रा, उपजाति। एक और भी आएगा। अब मैं इसको इसको भी सरल कर रही हूँ। इसको भी सरल यूँ करेंगे हम कि ऐसा करेंगे, ग्यारह चौदह मंदाक्रांता, इतने नाम याद रहेंगे आपको क्या? इंद्र वज्रा, उपेंद्र वज्रा, उपजाति, वसंत तिलका, इतने नाम याद रहेंगे क्या? नहीं रहेंगे ना, और छोटा कर देते हैं। ग्यारह चौदह मंदाक्रांता तो याद रहेगा। अंते गुरुद्वयम कस्मिन छंदसी आई थी तो ग्यारह चौदह मंदाक्रांता, ग्यारह पे कौन है वो तीनों, चौदह पे कौन है वसंत तिलका, और कौन मंदाक्रांता। अब ये शॉर्ट ट्रिक की भी शॉर्ट ट्रिक है ये, लिख दो जल्दी से, अंते गुरुद्वयम के ट्रिक है ये। अंते गुरुद्वयम जहाँ था ना उस क्वेश्चन के आंसर में अब ये लिखो, ग्यारह चौदह मंदाक्रांता, अंते गुरुद्वयम कस्मिन छंदसी आई थी, क्वेश्चन लिखा था कुछ देर पहले है ना, उसी क्वेश्चन के आंसर में अब ट्रिक लिख दीजिए ग्यारह चौदह मंदाक्रांता, क्योंकि इतने बड़े बड़े नाम या नहीं याद रहेंगे आपको। बिल्कुल मैं नवजात शिशु की तरह रख रही हूँ अपने हाथों पे कि नहीं मेरे बच्चों को कोई तकलीफ ना आ जाए, कहीं मेरे बच्चे याद नहीं कर पाएँगे, इनको और सरल कर देते हैं। आ रहा है समझ में? ग्यारह चौदह मंदाक्रांता, ये ज्यादा सरल है पहले वाले से। बढ़े आगे, ठीक है यहाँ तक। चलिए बात कर रहे थे वसंत तिलका की, कितने वर्ण हैं? चौदह वर्ण। चतुर्दश चतुर्दश वर्णात्मक छंदः कः? अंते गुरुद्वयं कस्मिन कस्मिन छंदसी आयति? ग्यारह चौदह मंदाक्रांता। फिर अपन बात कर रहे थे कि यदि ऐसा है तबजा जगौगह इति क्रमेण कस्मिन छंदसी भवति, कुछ भी नहीं करना हमें, तो ये याद करके जाना ही नहीं, ये जो कॉम्बिनेशन आएगा ये आने दो आराम से। और मैं तो कहती हूँ ऐसे प्रश्न ही आने चाहिए, हमें पता है ना इनका कैलकुलेशन निकालना कैसे है। ठीक है, यहाँ तक शुरू हो जाओ। चलिए, अंते गुरुद्वयम कस्मिन छंदसी आई थी? ग्यारह चौदह मंदाक्रांता। फिर आ जाइए उदाहरणम। एक ही छंद है जिसमें कितने वर्ण हैं? चौदह हैं। अनसीन कोई आ गया तो चौदह वर्ण गिनते ही क्या कर दोगे आप? वसंत तिलका कर दोगे ना।
उद्योगिनम पुरुषम सिंहम उपेति लक्ष्मी। मेहनत करने वाले पुरुष को लक्ष्मी उसी प्रकार प्राप्त होती है जैसे सिंह को प्राप्त हो गई थी। कोई कहानी होगी जिसमें सिंह को लक्ष्मी की प्राप्ति हुई होगी। देवेन देवम इति का पुरुषा वदंती। लिखने के बाद आप मुझे बताएँ का पुरुषा शब्द का क्या अर्थ होगा? इसमें समास कौन सा है? का पुरुषा की हिंदी बता दो। कैसा पुरुष है? मतलब बुरे बुरे के संदर्भ में हम कहते हैं ना, कई बार जैसे कोई एक बार फेल हो गया, दो बार फेल हो गया, चार बार फेल हो गया, अपन कहते हैं कैसा स्टूडेंट है, कैसा है। देखो कैसा है, इसके भी दो हैं, कैसा है वो सरप्राइज वाली फीलिंग नहीं है यहाँ पर। कैसा बच्चा है, पढ़ता है, हमेशा फेल हो जाता है, कैसा बच्चा है ये, कैसा विद्यार्थी है, है ना। उस संदर्भ में आया है का पुरुषा, कैसे पुरुष हैं, बुरे के अर्थ में आता है। और का पुरुषा इस तरह का पद होगा तो समास कौन सा होगा? कर्मधारय समास। आ रहा है समझ में? का पुरुषः, किम पुरुषः, का सखा, का माता, कुत्सितम मित्रम कुमित्रम, सुना होगा ऐसा है ना। बहुत अच्छे से पढ़ेंगे हर कंटेंट।
आ रहा है समझ में मेरे द्वारा पढ़ाया हुआ आपको? हर कंटेंट इतनी ढंग से पढ़ेंगे कि आपको यहाँ कंटेंट पढ़ने के बाद कोई क्वेश्चन एग्जाम में ऐसा नहीं होगा जो कि आपको नहीं आ रहा है या फिर आपने देखा नहीं होगा। ठीक है, अभी आप उड़ता उड़ता कहीं से भी, कहीं किसी पासबुक से, कहीं किसी नोट से उड़ता उड़ता पढ़ के आए ना, तो एक कलेक्शन जो होता है ना वो बन नहीं पाया आपके माइंड में। एक सिंगल कॉन्सेप्ट बनाना इस बार। अब छंद पढ़ने के बाद छंद का लग रहा है ना कि हाँ एक अलग से एक फिगर बन गया छंद का, वो हर टॉपिक का बनेगा अब। ठीक है, कहाँ बात कर रहे थे? हो चुका ये, पूरे अक्षर गिनने हैं, कितने? चौदह। कोई वर्ण किसी गण पे कोई मात्रा नहीं लगानी है। बढ़े आगे फास्टली, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह, बहुत है इतना। चौदह चौदह वर्ण दोनों लाइनों में है यदि, तो छंद का नाम कौन? ठीक है, लिख दीजिए, बिल्कुल चौदह चौदह दोनों में है। चतुर्दश वर्णात्मक छंद कौन है आपका? वसंत तिलका। आगे बढ़ जाइए, पंद्रह, पंद्रह वर्णों की बात कर रहे हैं, पंद्रह वर्णों पर तो कौन है आपका? मालिनी। ठीक है ना, आ जाइए। पंचदश वर्णात्मक छंद, पंद्रह वर्णों वाला छंद। ठीक है, लिख दीजिए फास्टली। पंद्रह से अपनी यति प्रारंभ हो जाती है, आ रहा है समझ में? यति का प्रारंभ कहाँ से होता है? तो पंद्रह वर्णों से। मालिनी की स्टार्टिंग याद है आपको? मालिनी हमको फूल तोड़ने देगी क्या? नहीं, तो अपन को बोलना है क्या? न न। ठीक है, न न म य य। युतेयम मालिनी भोगी लोके। कितने प्रश्न बन सकते हैं, सारी बातें करते हैं, चलो। सबसे पहला प्रश्न, सबसे सरल प्रश्न तो ये है कि पंचदश वर्णाः कस्मिन् छंदसी भवति। ठीक है, कोई बात नहीं। दूसरा यदि आ गया भोगी लोके, अरे समझ में, मालिनी पंद्रह हैं, अब उधर आपको कोड वर्ड याद करने हैं भोगी लोके। कल जो चार्ट बनाया था ना, उसमें पंद्रह के बाद यदि स्पेस हो आपके विशेष में तो आप वहां भोगी लोके कर दो जल्दी से। उस चार्ट में आपको भोगी लोके लिखना है। पंचदश के पंचदश वर्णात्मक, उसमें आपको भोगी लोके लिखना है। हो जाएगा, स्पेस बचा हुआ है वैसे भी। भोगी लोके लिखना है। पंद्रह पे मालिनी है, कल याद हो चुका था, आज नई बात ऐड की है उस चार्ट में हमने कि पंद्रह पैर तो कौन है, भोगी लोके। ठीक है, बोर्ड पर आ जाओ। दूसरा प्रश्न यदि पूछा जाए कि भोगी लोके कस्मिन छंदसी भवती, भोगी लोके किस छंद में होते हैं, तो मालिनी में। ठीक है, और सरल कर देते हैं। नहीं याद रहा भाई भोगी लोके, भोगी लोके याद रहा ही नहीं। क्या करते हैं, मालिनी के वहां आप फूल तोड़ने गए। अरे समझ में, आप को सोच रहे होंगे मैडम ने कुछ ट्रिक बना दी होगी। यदि आप मालिनी के यहाँ पर फूल तोड़ने के लिए गए तो मालिनी सबसे पहले की पहले कहेगी क्या, ना ना, मना करेगी, तो स्टार्टिंग ना ना याद रखना है, और वो आपको भगाएगी कहाँ, लोके यानी पूरे संसार में। आपने यदि जबरदस्ती फूल तोड़ लिए तो वो लकड़ी लेके आपके पीछे पड़ेगी ना, और आपको क्या करेगी, भगाएगी। कहाँ, लोके यानी पूरे संसार में भगाएगी आपको। इससे सरल क्या होगा, हो चुका। अब बातें करते हैं, चलो सबसे पहले किसकी बात कर रहे हैं, मालिनी की बात कर रहे हैं कि एक मालिनी थी जिसके उद्यान में कितने फूल लग रहे थे, पंद्रह। और आपने <laughs> ठीक है, आप वो पंद्रह फूल तोड़ने के लिए गए हैं, तो मालिनी ने पहले कह दिया क्या, ना ना, लेकिन फिर भी जबरदस्ती आप यदि वो फूल तोड़ने के लिए जाएंगे तो मालिनी तो आपको भगाएगी, और कहाँ भगाएगी, लोक में। ये हेडेक भी नहीं दिया मैंने आपको, क्लियर है यहाँ तक? मालिनी तो कहाँ भगाएगी आपको, लोक में। अब भोगी लोके का भी हेडेक खत्म हो गया, तीसरा हेडेक ले रहे हैं भाई दिवे आ गया न न म य य इति क्रमेण कस्मिन छंदसी, नहीं, नहीं याद है मुझे। आ रहा है समझ में? अपने को याद ही नहीं है, बिल्कुल ब्लैंक माइंडेड काम कर रहे हैं। नहीं याद है तो क्या करेंगे, जुगाड़ लगाएंगे फिर। ये कितना है? एक दो तीन चार पांच, पांच कौन है अपने? गण। प्रत्येक गण में कितने वर्ण हैं? पांच इंटू तीन कौन? पंद्रह पे कौन है? मालिनी। आ रहा है समझ में? यदि ये दे देंगे तो बहुत अच्छा है, लोग रटेंगे न न म य य और पता नहीं क्या यमाता राजा, पता नहीं क्या क्या ऐसे करेंगे, है ना। लेकिन अपने को वो खेल खेलना ही नहीं है। अपन तो कहते हैं ये दो सबसे टफेस्ट दो, हम तो वहीं कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है। भोगी लोके आ गया तो मालिनी तो भगाएगी पूरे लोक में, वो भी हो गया। और मालिनी के वहां तो पंद्रह फूल लग रहे थे, ये भी हो गया। कुछ भी विशेष बचा है क्या? अनसिन की बात करें, बाय the way unseen आ गया, अनसिन आ गया तो पूरे अक्षर गिन लेंगे ना। कितने गिनने हैं? पंद्रह। कोई हेडेक ही नहीं है। हेडेक तो तब होता जब तीन चार ऑप्शन होते हैं, और हमने तो वो चार ऑप्शन का भी हेडेक नहीं रखा है। तीन है तो भी अच्छी बात है, अपन तो कहते हैं लाओ ऐसे उदाहरण। आ रहा है समझ में? पंद्रह है, एक ही ऑप्शन है, कोई ऑप्शन है ही नहीं, तो तो पंद्रह वर्ण पूरे आ गए तो दो बार ये जरूर गिनने हैं। मैं ये हेडेक दे रही हूँ कि आपको दो बार जरूर गिनना है, क्योंकि पंद्रह से सोलह हो गए तो अनुष्टुप में घुस जाएगा, पंद्रह के चौदह हो गए तो वसंत तिलका में घुस जाएगा, जो कि गलत हो जाएगा। इतनी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। आ रहा है समझ में? इसलिए मैं ये हेडेक दे रही हूँ कि दो बार अवश्य गिनना और बहुत शांति से गिनना, पूरे गिनने हैं, ना आधे गिनने हैं ना हलंत गिनने हैं। ये काम जरूर दो बार बहुत ढंग से करना। बाकी ये बहुत खेल ही खेल रहे हैं हम अपन, कल से परसों से खेल ही खेल रहे हैं, ठीक है। हो गया ये, बढ़े आगे। डेकोरेशन मैंने जैसा किया वैसा डेकोरेशन आप भी कर दो। न न म य य भोगी लोके हो जाएगा याद। मालिनी में तो भोगी लोके आएगा, पंद्रह वर्ण होंगे, और आगे ये न न म य य कुछ भी दे दे, वो तो हाथों हाथ सॉल्व कर लेंगे। बढ़े आगे। अनसिन लाइन क्या है? उदाहरणम। अतुलित बलधामम स्वर्ण शैलाभ देहम।
पूरे वर्ण गिनने हैं, आप अपने बिहेव पे काउंट करो फास्टली। क्या पंद्रह पंद्रह वर्ण हो रहे हैं गिने? और गिन चुके हैं तो डिक्लेयर्ड कर दो। मालिनी छंद, ठीक है, यहाँ तक मालिनी छंद। आगे बढ़े। कुल वर्ण पंद्रह हैं तो छंद का नाम कौन सा हो जाएगा? मालिनी छंद। ठीक है, पंद्रह हो चुके हैं। अब बात करेंगे किसकी? सोलह की। सोलह वर्ण यदि कहीं एक साथ आ जाते हैं तो बीच में कोमा लगाकर आठ आठ को डिवाइड करना है और छंद का नाम क्या देना है? लेकिन पांचवे पे लघु और छठे पे गुरु, सातवें की मात्रा लगाने को मैं कभी नहीं कहूंगी। पांच छह बहुत है, एग्जाम में आ गया सातवां क्या है तो कंडीशन पता है, आगे कौन और पीछे कौन? लघु। आगे कौन? गुरु, और पीछे कौन? लघु। सेना की स्थिति सोच लेना, किसी सेना में आगे आगे कौन होते हैं? गुरु होते हैं ना, और पीछे पीछे कौन होते हैं? लघु होते हैं। बस सत्रह की बात कर रहे हैं। सत्रह वर्णों पर तो अपने कौन कौन थे? हरिणी, शिखरिणी और मंदाक्रांता। हरि शिखर पे मंद चल, ट्रिक याद है ना? हरि शिखर पर मंद चल कहाँ पे आएगा? सत्रह पे। और सत्रह पे क्या है? खतरा। इसीलिए अपन हरि को अलर्ट कर रहे हैं कि हरि शिखर पर मंद चलो, ठीक है, क्योंकि शिखर पे मंद चलना तो क्या है? नियम है। शिखर पे मंद चलना तो कौन है? नियम है, नियम। बोर्ड पर आ जाओ जल्दी से, जल्दी से बोर्ड पर आ जाओ।
हरिणी, शिखरिणी, मंदाक्रांता तीनों ही सप्तदश वर्णात्मक छंद हैं, कंफर्म है। हमें यह भी पता है कि इनके नाम क्रमानुसार लिखने हैं तो ही आपका नियम वाला सीक्वेंस सही बनेगा, ठीक है ना। फिर अपन बात कर रहे हैं कि सत्रह पे, हम बात कर रहे हैं कि सत्रह पे यदि पहले कौन आ गया? नगण। नगण यानी कौन? लघु लघु लघु, एक की बात करते हैं, एक अकेला लघु आ गया। सत्रह पे पहला अक्षर कौन है? लघु। लिखे मत बच्चों, सीखो, लिखो मत सीखो। आशीष जी, हम बात कर रहे हैं हरिणी की। हरिणी में अपन को याद रखना है कि हरिणी, हरि शिखर पे मंद चल, ये तो कौन है? नियम। सत्रह पे यदि पहला अक्षर लघु आ गया, सत्रह पे यदि पहला अक्षर कौन आ गया? लघु। मैं पूरे गण की भी बात नहीं कर रही, इतना भी हेडेक नहीं लेना है। सत्रह पे लघु आ गया तो कौन? हरिणी। सत्रह पे यदि मगण, मगण यानी कौन? तीनों गुरु। मैं तीनों की बात नहीं कर रही, मैं एक ही एक की बात कर रही हूँ। सत्रह पे पहला अक्षर कौन आ गया? गुरु। तो तो कौन अपना? मंदाक्रांता। न लघु आया न गुरु आया तो तो कौन? शिखरिणी। आया समझ में? पूरे की भी नहीं लगानी, न एक गण की लगानी, अपने को तो पहला वर्ण ही कर देगा। और मैं अभी कुछ अनसीन लाइंस लिखूंगी यहाँ पर, और आप विद इन वन सेकंड में सत्रह हुए, पहला क्या है ये, देन डिक्लेयर्ड। आया समझ में? कर पाओगे ऐसा? चलो, किसमें अपन को देखो लगाओगे ना आप, जब लगाना शुरू करोगे तो आपको नगण दिख जाएगा, तीनों दिख जाएंगे, है ना। लेकिन आप जैसे ही करोगे ना तो तीनों दिख जाएंगे आपको। तो नगण यानी कि तीनों लघु दिख जाएंगे, मगण यानी तीनों गुरु दिख ही जाएंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ो। सत्रह पे हरी शिख, हरिणी शिखरिणी मंदाक्रांता, जैसा चार्ट है वैसा बना लो फटाफट से। हरि शिखर पे मंद चल, ऐसा तो कौन है? नियम, नी यानी नगण, म यानी मगण, और बीच में कौन? यगण। लिख दीजिए, बोर्ड पर आ जाइए। अब देखो पंद्रह से हमारी यति स्टार्ट हो गई है, सही बात है। पंद्रह से क्या स्टार्ट हो गई है? यति। सोलह अपना कौन था? वो तो अनुष्टुप आठ वाला था। पंद्रह के बाद अपन डायरेक्ट आ गए किस पे? सत्रह पे। सत्रह में भी क्या होगी? यति होगी। बहुत इंटरेस्टिंग यति बता रही हूँ, देखो आ जाओ। यति अपन को याद रखनी है कहां पर? दो की यति बहुत ट्रिकी तरीके से कर रहे हैं, एक तो हरिणी और एक मंदाक्रांता।
इनकी यति बहुत ट्रिकी तरीके से याद कर रहे हैं। देखो, एक की यति आएगी चार छह सात, एक की आएगी छह चार सात और एक की आएगी चार छह सात। एक ही बात आ रहा है समझ में? दो चीजें हैं जिनकी यति एक जैसी है, चार छह सात, छह चार सात, उलझ जाएंगे हम Examination में, हम उलझ जाएंगे। अभी भी कितने भी विद्वान बन के याद कर लेंगे ना, तो एग्जाम के प्रेशर में हम भूल जाएंगे। अपन को याद कैसे करनी है? छह चार सात। अब आप सोचो कि छह चार सात भी सत्रह हो रहे, ये भी सत्रह हो रहे, हाँ सत्रह तो हो रहे हैं, लेकिन ये पूछें कि छह चार सात इति यति, ऐसी यति कौन से छंद में है? या फिर कई बार पूछ लें ये यति किस छंद में, अपने को क्या करना है, याद तो रहेगा, याद रखना नहीं, ये तो एग्जामिनर देगा ना, यदि उसको ये प्रश्न पूछना है तो एग्जामिनर देगा। अपने को तो ये करना है कि चार की बात करते हैं पहले। ये जो कॉम्बिनेशन है चार छह सात, ये छह की कंपैरिजन में कमजोर है क्या? चार छह की कंपैरिजन में कमजोर है क्या? हाँ या ना? छह जो है, सॉरी चार जो है वो छह की कंपैरिजन में कैसा है? कमजोर है। कमजोर को क्या कहते हैं? मंद। खत्म हो गई बात। तो चार छह सात तो कहाँ आएगा? मंदाक्रांता में आएगा। कोई बात नहीं, दूसरा हमसे पूछ लिया छह चार सात कहाँ आएगा? छह तो कैसा है? चार की कंपैरिजन में ज्यादा है, तेज है, है ना? और तेज तो कौन दौड़ता है? हिरण। तो छह चार सात कहाँ आएगा? यहाँ आएगा। अरे खत्म, है ना? हवा ही नहीं लगती, क्या हो गया? वापस से बात करें एक बार, पहली बार है देखो, पहली बार तो अ बनाने में भी मैंने कहा ना बहुत महीने लग गए थे। वापस से बात करते हैं, कोई बात नहीं, एक दिन लेट कोर्स खत्म होगा, ज्यादा कुछ भी नहीं होगा। वापस से बात करें, दो तरह की यति कंफ्यूज कर रही है हमको, एक छह चार सात और एक चार छह सात, दोनों एक साथ रख के देख लो, है ना? चार कैसा है? कमजोर है। कमजोर को क्या कहेंगे? मंद। और मंद तो जाएगा कहां पर? मंदाक्रांता में। दूसरी यति थी अपनी कौन? छह चार सात। छह तो चार की कंपैरिजन में कैसा है? ज्यादा है, तेज है, है ना? और तेज तो कौन दौड़ता है? हिरण। हिरण यानी कौन? हरिणी। ठीक है, अब ये भी नहीं है, ये भी नहीं है यति, यदि छह चार सात भी नहीं है, चार छह सात भी नहीं है, शिखरिणी की बात करें, शिखरिणी की यति क्या होगी, है ना? अपना टॉपिक अभी है यति, अपना टॉपिक है अभी यति, इन तीनों में से यति छांट रहे हैं। हरिणी याद है? बोलो फास्टली। छह चार सात। मंदाक्रांता याद है? बहुत अच्छा। यदि नाम देके पूछे हरिणी की यति क्या है तो भी याद है। हरिणी हिरण, हिरण कैसे दौड़ेगा? तेज दौड़ेगा। तेज यानी कितना? मंदाक्रांति, मंदाक्रांता यानी कौन? मंद। मंद यानी कौन? कमजोर। कमजोर यानी कौन? ठीक है, नाम देके पूछता तो भी हमें याद था, कोई बात नहीं। तीसरी बात कर रहे हैं किसकी? शिखरिणी की।
शिखरिणी की यति क्या होगी फिर? टोटलिंग करने पर सत्रह आता है, ये तो हमें रखना ही है ना। टोटल करने पर कितना आएगा? सत्रह आएगा। अब अपने को बात करनी कि शिखरिणी की यति क्या होगी, तो रसे है रुद्रे छिन्ना यमन सब लागह शिखरिणी। मैं आपको नहीं हेडेक दूंगी याद करने का, मैंने किया है, बहुत टाइम इन्वेस्ट किया है इनके साथ। रसे है रुद्रे छिन्ना, रस और रुद्र, छह और ग्यारह कितने? सत्रह। यदि पूछ ले छह और ग्यारह पर सत्रह यति कहाँ होती है? छह और ग्यारह कितना? सत्रह। अब दूसरे स्टूडेंट तो कंफ्यूज होंगे, होने दो उनको, दूसरे तो होंगे कंफ्यूज कि सत्रह तो हरिणी में भी थे, मंदाक्रांता में भी थे, शिखरिणी भी थे, अब मैं क्या करूं, उनको कंफ्यूज होने दो। अपने पास तो तीनों कॉन्सेप्ट क्लियर हैं। बात करें फिर, चार छह सात, छह चार सात। मैं फिर कह रही हूँ छह और ग्यारह याद मत करना, छह और ग्यारह तो एग्जामिनर देगा ना, देने दो उसको आराम से, टोटलिंग ही तो करनी वहां पर जाकर। छह और ग्यारह के रहे कितने हो रहे हैं? सत्रह, और सत्रह तो हमारे एक ही ऑप्शन के पास बच गए थे, और वो कौन है आपका? बस याद नहीं करना है बच्चों, ये हेडेक लेके मत जाना वहां पर, बिल्कुल इजी माइंड से जाना। एक घंटे पहले मजे से अपन स्लो सॉन्ग सुनेंगे। ऐसा किया आपने कभी एग्जाम से पहले? आराम से एग्जाम से पहले उपजाति छंद का लक्षण क्या है, ये हेडेक लेनी नहीं है। एकदम रिलैक्स होंगे, नहाएंगे धोएंगे, अच्छा सा ब्रेकफास्ट करेंगे, चाय वाय पिएंगे, है ना, फिर आराम से गाना सुनेंगे। फिर एक कॉल मुझे कर देना, यस बिल्कुल सही है, सही है, एक कॉल मुझे कर देना, और पॉसिबल हुआ तो मैं लाइव आकर प्लीज जरूर सुन लेना। एक पंद्रह मिनट की बहुत अच्छा सा मोटिवेशन आ रहा है समझ में? पंद्रह मिनट का एक लाइव मोटिवेशन कर लेंगे, बहुत अच्छे से आप पावरफुल हो जाओगे, then you will go to examination hall. आ रहा है समझ में? इस बार थोड़ा अलग करना है। एग्जाम से पहले भी वो चार पांच पेजेस हैं, पलटे जा रहे हैं, बहुत उठा पटक हो रही है। मम्मी ने कहा नाश्ता कर ले, नहीं करना नहीं करना, बस ये एग्जाम के बाद ही करेंगे जो करेंगे। ये इस बार नहीं करना है प्लीज। मैं लाइव आऊंगी उस दिन, एग्जाम से पहले सुनोगे मुझे? पंद्रह सत्रह मिनट बहुत घमासान वाला, क्या करोगे कैसे करोगे, बहुत अच्छे से लाइव आएंगे, बात करेंगे, एनर्जेटिक हो जाएंगे, किताबें बिल्कुल चार घंटे पहले छोड़ेंगे, नाश्ता वगैरह चाय नाश्ता बहुत शानदार तरीके से करके फिर अपन जाएंगे, है ना। तो अपन बात करेंगे इससे पहले, बिल्कुल भी किताबों के चक्कर में नहीं फंसेंगे। इसीलिए मैं हाथों हाथ याद करवा रही हूँ, ये कंटेंट एग्जाम के पहले नहीं करने हमें, संस्कृत बिल्कुल तीन दिन पहले छोड़ देना। अरे समझ में? फिर से बात करें, किसकी बात कर रहे थे? सत्रह की बात कर रहे थे। सत्रह में कौन कौन है? हरि, शिखर पे, मंद चल, मंद चलना तो कौन है? नियम। सत्रह पे यदि कौन आ गया? मगण, तो कौन है? म से मगण, म से मंदाक्रांता, ठीक है। सत्रह पे यदि कौन आ गया? तीनों लघु, तो कौन?
याद नहीं रह रहा बच्चों, लिख दो, फिर नी आ गया ना, नी यानी कौन? नगण, ठीक है। फिर यदि लघु भी नहीं आ रहे हैं, गुरु भी नहीं आ रहे, तो कौन अपना होगा? फिर यति की बात करें, तीनों की यति एक साथ उतारो। सबसे पहले छह चार सात, छह चार सात, छह आ रहा है, चार सात की हेडेक छोड़ो पीछे वालों की। सबसे पहले कौन? छह, छह तो तेज भागेगा, तेज कौन भागेगा? हिरण। फिर चार की बात कर रहे हैं, चार तो कौन है? मंद है, मंदाक्रांता है। फिर बात कर रहे हैं छह और ग्यारह, इसकी तो हेडेक हमें लेनी नहीं थी, एग्जामिनर को देने दो छह ग्यारह, अपन तो कैलकुलेशन करेंगे वहां बैठ के, ठीक है। यहाँ तक यही वो टफेस्ट क्वेश्चन है जो कि एग्जामिनर पूछता है आपसे, ठीक है। फिर अपन बात करेंगे किसकी, अब इनके लक्षण जो है, लक्षण आ गया तो हम क्या करेंगे वो भी बात करते हैं ना। ये हो चुका सारा, उतार लिया आपने? चलिए उतारिए, बढ़े आगे। सबसे पहले बात कर रहे थे हरिणी छंद की, ठीक है, लिख चुके हैं? सारी बातें याद है। हरिणी सप्तदश वर्णात्मक है, याद है? इसकी यति भी याद है, सुना दो यति, ठीक है। लक्षण लिखे हैं, sorry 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 sorry, डेकोरेशन जो मैंने किया है आप भी कर देना, हो जाएगा। न समरस लागः षड्वेदेः हयेः हरिणी मताः, कुछ भी याद नहीं करना है। मेहनत की थी पहले इनको याद करने में, की थी बच्चों? डॉक्टर और टीचर से झूठ नहीं बोलना चाहिए, बता दो, की थी ना? अब बिना किए भी काम चल रहा है, बहुत अच्छे से चल रहा है। पढ़े आगे। न समरस लागः षड्वेदेः हये हरिणी मता। क्या क्या प्रश्न एग्जामिनर पूछेगा और उन सबके आंसर अपने पास हैं क्या, बात कर लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न है सप्तदश वर्णात्मक छंदः कः, हरिणी आएगा उसमें अपना, ठीक है। फिर अपन बात कर रहे हैं यदि कोई अनसीन लाइन आ गई, अनसीन लाइन में सत्रह वर्ण हैं, है ना, सत्रह वर्ण हैं, और अपना हरि शिखर पे मंद चल और नियम, ये वाली ट्रिक लिख देना, हरिणी शिखरिणी मंदाक्रांता नियम, तो अनसीन लाइन में तो ये काम कर देगा। हरिणी है तो सबसे पहले कौन आ जाएगा, नगण, ठीक है, नियम का न, न, न का नगण आ जाएगा। फिर अपन बात करें यदि इसने पूछ दी यति कि हरिणी छंद की यति क्या है, तो हिरण तो तेज दौड़ेगा ना, तो आंसर क्या हो गया, छह चार सात, यहाँ तक तो अपन परफेक्ट हैं। अब अपन बात करते बाय the way लक्षण आ गया तो क्या करेंगे, उसने टुकड़ा दे दिया नसम रस लागह कस्मिन छंदसी भवती, नसम रस लागह कहाँ आएगा, कोई बात नहीं, कैलकुलेशन करनी है। एक दो तीन चार पांच, पांच इंटू तीन कितना, पंद्रह, पंद्रह और ये दोनों कितना, सत्रह हो गए। अब अपन सोचेंगे सत्रह पे तो तीन थे, हम क्या बोले, कोई बात नहीं, ये न दे रहा है ना एग्जामिनर, कंफर्म।
सत्रह पे न दे रहा है और अपन ने यही तो याद किया सत्रह पे न। तो ये दे देगा तो भी कोई हेडेक नहीं है इस बार तो। सही बात है यहाँ तक? फिर अपन आ गए, यदि एग्जामिनर ने षडवेदे हये इति कस्मिन छंदसी भवती ऐसा दे दिया, है ना? मैं तो जबरदस्ती आफत ले रही हूँ, देखो मेरी आदत। <laughs> यदि ये दे दे तो मैं क्या करूं, है ना? वो वाली बात है, उस तरह से प्रिपरेशन कर रहे हैं। बाय the वे उसने दे दिया षड वेदे हये, तो अपन क्या करेंगे? षड का मतलब कितना होता है? छह। और वेद कितने हैं? चार। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। वेद कितने हैं? चार। हय का मतलब है घोड़े, हय का मतलब कौन है? घोड़े। और घोड़े कितने हैं? सात। किसके सात घोड़े हैं ये बताओ? सूर्य भगवान के। सूर्य भगवान के सात घोड़े हैं ना, तो घोड़े कितने हैं अपने पास? सात। ठीक है, हय हय यानी घोड़े। बाय the वे उसने षडवेदे हये ऐसा किस छंद में आता है ये दे दिया तो षड का मतलब छह, वेद का मतलब चार, हय नहीं आया कोई बात नहीं, और कंडीशन रखते हैं, हय नहीं आया उस समय नहीं याद आया कोई बात नहीं, छह चार सात तो याद आएगा ना फिर। ठीक है, हर कंडीशन में अपन पास है। फिर बढ़े आगे, कैलकुलेशन कर दीजिए जैसी मैंने की है। उदाहरणम, पूरे अक्षर गिनने हैं, कितने आ रहे हैं? पूरे अक्षर कितने हैं?
सत्रह। पूरे वर्ण कितने हैं? सत्रह। कौन सी बुक का है ये श्लोक? अभिज्ञान शाकुंतलम। शकुंतला के सौंदर्य का वर्णन किया जा रहा है। शकुंतला अन आग्रातम पुष्पम, बिना सूंघे हुए फल के, फूल के समान है। किसी फूल को आप उसकी शाखा से तोड़ दो, फिर उसको दो चार बार सूंघ लो तो फूल कैसा हो जाता है, मुरझा जाता है ना। तो शकुंतला उस नवीन पुष्प के समान है जिसको कि न आघ्रातम, सूंघा नहीं गया है, ऐसा नवीन पुष्प है। किसलयम अलूनम, किसलय यानी नया जो पत्ता होता है ना, कोई भी पत्ता जो बिल्कुल new born new born baby होता है, नया सा पत्ता, छोटा सा, जो रेडिश कलर का होता है। किसी भी पेड़ का कोई नया पत्ता जो कि थोड़ा सा लाल कलर का होता है ना, लाल कलर का या ऐसे मरून कलर का, वैसा किसलय कहते हैं उसको। शकुंतला उस कोमल पत्ते के समान है, जैसे कोई छोटा सा पत्ता आप पेड़ से तोड़ लीजिए और उसको अपने हाथ में रखिए, दो चार पांच मिनट के लिए मुरझा जाएगा, लेकिन शकुंतला उस नवीन पत्ते के समान है जिसको कि अभी ऐसे तोड़ा तोड़ा नहीं गया है, है ना, उस नवीन नए पत्ते के समान है, उस फूल के समान है। तो शकुंतला के सौंदर्य का वर्णन किया गया है। यहाँ कौन सा अलंकार होगा? किसी एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति की उपमा दी जाए तो अलंकार कौन सा हो जाएगा? उपमा अलंकार। स्टूडेंट्स को अलंकार बहुत मुश्किल लगते हैं, अलंकार कभी समझ में ही नहीं आते हैं। स्टूडेंट कहते हैं अपन ऐसे ही समझेंगे, खेलेंगे वहां पे भी खेल। अरे समझ में? अलंकार भी इतना ही इजी पोर्शन है, बहुत अच्छा टॉपिक है अलंकार भी। इसके जस्ट बाद अलंकार ही है ना, हो जाएगा। पूरे वर्ण कितने थे अपने? सत्रह। पूरे वर्ण कितने थे? सत्रह। सत्रह पे आ क्या रहा है देखो, एक मिनट, किसकी बात कर रहे थे अपन? हरिणी की बात कर रहे थे, थोड़ा सा मुझे लग रहा है, चलो कोई बात नहीं, ये अनसीन है, ये अनसीन है और आपका टेस्ट है ये, आप करो। ये अनसीन मैंने आपको टेस्ट के लिए दे दिया है, इस अनसीन का आप टेस्ट करो कि यहां पर कौन सा छंद होगा, कौन सा छंद होगा, ठीक है। अनसीन का टेस्ट करें कि कौन सा छंद होगा। आपको क्या करना है, पूरे वर्ण गिनने हैं। पूरे वर्ण कितने हो रहे हैं अपने? सत्रह। स्टार्टिंग को देखिए क्या आ रहा है, लघु, गुरु और गुरु, यानी कि कौन अपना, कौन अपना? यगण। और यगण कहाँ आएगा? तो आप यहाँ पर ये एग्जाम्पल किसका है? शिखरिणी, कहीं कोई टेंशन वाली बात ही नहीं। अब तो गलत क्या सही क्या, अपने पास हथियार है। आ रहा है समझ में? हथियार है अपने पास, कोई अनसीन आ गया तो हम जज कर पाएंगे कि किसमें जाएगा। ठीक है, बढ़े आगे।
चलिए ठीक है, यति देखनी थी। यति आपकी, यदि शिखरिणी की बात कर रहे हैं अपन, यदि अपन बात किसकी कर रहे हैं, शिखरिणी की, तो शिखरिणी में यति कहाँ हो रही थी? छह और ग्यारह पे। तो छह ग्यारह पे यति हो रही है क्या? देखो चार और दो छह, यति लगा दीजिए, और बाद वाले क्या ग्यारह बच गए हैं, ठीक है ना, कर दीजिए ये भी काम। शिखरिणी जरूर लिख देना है ना, हो सकता है कई बार मिस हो जाता है। चलिए आ जाइए, फिर अपन बात कर रहे थे कहाँ पर, हरिणी, ठीक है। लक्षण तो लिख देंगे आप, थोड़ा सा जगह छोड़ दीजिए यहाँ पर, है ना, थोड़ा सा स्पेस छोड़ दीजिए। हरिणी है ना, स्पेस छोड़ दीजिए हरिणी के एग्जाम्पल के लिए। नेक्स्ट बात कर रहे हैं शिखरिणी की। शिखरिणी की भी दो तीन बातें हमें पता है। शिखरिणी कौन सा वर्णात्मक छंद है? तो सप्तदश वर्णात्मक, ठीक है। कैसा है ये भी? सप्तदश वर्णात्मक है। इसके यति की बात भी कर लेते हैं। यति कितने पे आएगी? छह और ग्यारह वर्णों पर। लक्षण लिख दीजिए।
शिखरिणी सप्तदश वर्णात्मक छंद है। यति कितने पे आएगी? छह और ग्यारह वर्णों पर। लक्षण पे आ जाइए। रस, कितने रसों की बात कर रहे हैं? कौन से छह रस हैं? देखो दो तरह के रस हैं क्या काव्य में, बहुत अच्छे से सुनना। काव्य में कितने प्रकार के रस हैं? दो प्रकार के। एक तो काव्य को पढ़ते समय जो आनंद की प्राप्ति हो रही है वो है श्रृंगार, वीर, करुण, रौद्र, भयानक, अद्भुत, हास्य, ऐसे ऐसे रस तो हैं कौन? काव्यगत रस। आ रहा है समझ में? किसी काव्य को पढ़ते समय हमारा जो काव्य के प्रति इंटरेस्ट है, यानी कि हमें मजा आ रहा है, हमारा रस मिल रहा है हमें, वो रस है नौ रस, और इनको श्रृंगार, श्रवि शाक रऊ भवि आहा। मैंने बहुत शॉर्ट ट्रिक में याद करवाया था, करवाया ना, जिसने मेरी क्लासेस स्टार्टिंग से याद कर रखी है उनको हमने श्रवि शाक रऊ भवि आहा और रऊनी शोकरो भजु विहा, दो ट्रिक याद करवाई थी। ट्रिक के माध्यम से हमने नौ रस और उनके नौ स्थायी भाव याद करवाए थे। ठीक है, जो स्टूडेंट न्यू आए हैं उनकी रिपीटेड हो जाएंगी क्लासेस, वो कोई टेंशन नहीं है। फिर अपन बात कर रहे थे कि उस रस की अपन बात कर रहे थे जो कि कैसे हैं, भोजन करते समय जिन रसों की प्राप्ति हो रही है हमें, है ना, भोजन करते समय हमें जिन रसों की प्राप्ति होती है उन रसों की बात कर रहे हैं। ठीक है, चलिए, भोजन करते समय जिन रसों की प्राप्ति हो रही है उन रसों की बात कर रहे हैं। और वो रस कितने हैं? छह। कौन कौन से हैं, नाम लिखें। मधुर, अम्ल, लवण, कटु, कषाय और तिक्त। मधुर, अम्ल, लवण, कटु, कषाय और तिक्त। मधुर, अम्ल, लवण, कटु, कषाय, तिक्त। मधुर यानी मीठा, अम्ल यानी खट्टा, लवण खारा, ठीक है, कटु कषाय, कसेला जैसे कि आंवला लगता है, और तिक्त यानी तीखा। इन छह रसों की बात कर रहे हैं। श्रृंगार आदि नौ रसों की बात यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, ठीक है? छह रसों की बात कर रहे हैं, मधुर, अम्ल, लवण, कटु, कषाय, तिक्त। ये हमसे कह रहे हैं कि छह पर और रुद्रे रुद्रे यानी ग्यारह पर छिन्ना, छिन्न भिन्न यानी क्या आएगी? यति आएगी। छिन्न भिन्न यानी टुकड़े टुकड़े कर दो, दूर दूर कर दो। छह और ग्यारह पे दूर कर दो, यानी कि छह और ग्यारह पे क्या आएगी? यति आएगी। अरे समझ में? रसे यानी छह रस, रुद्र, भगवान शंकर के रुद्र जो रूप हैं, अवतार हैं, उनकी संख्या कितनी है? ग्यारह। इन पे तो छिन्ना यानी कि कौन आएगी? यति आएगी। और ठीक है, यहाँ तक करो एक बार। रस यानी रस, रुद्र यानी ग्यारह और छिन्ना यानी इन पे क्या आ जाएगी? यति। यदि अपन से रसे रुद्रे, रते, रसे रुद्रे छिन्ना ऐसा किसमें आता है? तो रस यानी छह और रुद्र यानी ग्यारह करना आता है अपन को। ठीक है, यदि यदि हमको यमन सब लागह ऐसा कहाँ आया? यदि हमसे कहा जाए कि यमन सब लागह ऐसा कहाँ पर आएगा, क्रम से ये गण कहाँ आएँगे, तो कैलकुलेशन करनी है, कर ले फास्टली। य म न स भ, लघु और गुरु। देखिए एक दो तीन चार पांच, पांच इंटू तीन तो अपने कौन? पंद्रह। और लागह यानी लघु गुरु, ये दो कितने हो गए? प्लस दो कितने हो गए? सत्रह। और सत्रह पे सबसे पहले क्या आ रहा है? यगण आ रहा है। शिखरिणी का नाम बदल के शिखरिणीय कर दो, शिखरिणी का नाम बदल के शिखरिणीय कर दो, हो जाएगा। शिखरिणी का नाम बदल के शिखरिणीय कर दिया, और उधर नियम तो याद ही है, बहुत सारे ऑप्शन है हमारे पास आंसर निकालने के लिए। अब चलो, अब एक और क्वेश्चन देखो, रसे रुद्रे आ गया तो छह ग्यारह करने आ रहा था, छह ग्यारह कौन है अपना? शिखरिणी। यदि उसने यमन सब लागह दे दिया तो भी कैलकुलेशन करने आ रहा है कि सत्रह पे यगण आ रहा है तो शिखरिणीय होगा। ठीक है, अब अपन बात कर रहे हैं किसकी? अंते लघु गुरु। यदि पूछ लें नया क्वेश्चन, देखो अंत में गुरु गुरु कहाँ आ रहे थे, सुना दो फटाफट से। ग्यारह चौदह मंदाक्रांता। यदि अब हमसे पूछा जाए अंते लघु गुरु कस्मिन कस्मिन छंदसी आई थी, अंत में लघु गुरु किस किस छंद में आते हैं, तो एक साउंड बोलना है मेरे साथ, हरिणी, शिखरिणी, बस।
अंत में लघु गुरु कहाँ कहाँ आएँगे? हरिणी, शिखरिणी, जिसमें जो साउंड है ना, हरिणी शिखरिणी जो साउंड है वहां पर क्या आएगा? लघु गुरु आएंगे, इसके अलावा कहीं भी नहीं आएगा। हो गया याद? चलिए लिख दीजिए क्वेश्चन। अंते लघु गुरु, अंते लघु गुरु कस्मिन छंदसी, अंते लघु गुरु कस्मिन छंदसी, अंत में लघु गुरु, अंते लघु गुरु कस्मिन छंदसी आयति। अंत में लघु गुरु किस छंद में आते हैं? नाम याद है ना? सुना दो, उसी टोन में बोलना जैसे मैंने बोला था। हरिणी और शिखरिणी, तो ही नाम याद रहेंगे। आ रहा है समझ में? ये भी हो गया, अंत में दो गुरु भी हो गए, अंत में एक लघु गुरु भी हो गया। अब एक और भी है ऐसा जहां पर क्या आएगा? एक गुरु अकेला आएगा। यदि प्रश्न ऐसा है निम्नांकित में से वह कौन सा छंद है जहां अंत में गुरु आता है? शार्दुल विक्रीडित छंद में शेर अकेला ही होता है। जंगल का राजा शेर एक ही हो सकता है? याद हो गया? जंगल का राजा जो शेर है वो दो चार जंगल के राजा तो नहीं हो सकते ना। जंगल के राजा शेर तो कितना होगा? एक ही होगा, और एक भी कैसा होगा? गुरु होगा, भारी पड़ेगा सब पे। तो याद करना है कि शार्दुल विक्रीडित छंद के अंत में तो कौन आएगा? एक ही आएगा, और एक ही कौन आएगा? गुरु आएगा। लिख दीजिए अंते गुरु, अंते गुरु, अंत में गुरु है ना, अंते गुरु कस्मिन छंदसी भवती। शिखरिणी का हमने लिख दिया था एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल के भरोसे नहीं है अब अपन। आ रहा है समझ में? अपन किसी एग्जाम्पल के अधीन नहीं है कि इसमें हमें यही याद करना है। अपन फ्री हैं, अपन तो कह रहे हैं एग्जामिनर को जो लाना है लाओ, हम तैयार है ना। चलिए अपन बात कर रहे थे किसकी? हरिणी का उदाहरण आपका बाकी है ना, हरिणी का उदाहरण पेंडिंग है ना, लिख दीजिए। हरिणी छंद जहां लिखा था वहां उदाहरण के लिए स्पेस छोड़ा था ना, लिख दीजिए। शिखरिणी का तो लिख ही दिया था, कोई हेडेक नहीं है।
कैसे बात करेंगे? पूरे पद सत्रह होने चाहिए। यदि अनसिन में मिलता तो क्या करते? यदि अपन को अनसिन में मिलता ऐसे फील करके ही करो। पूरे अक्षर गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। पूरे वर्ण कितने हैं? सत्रह है। सबसे पहले अपन को देखना है कि क्या आ रहा है, लघु लघु और लघु। सत्रह पे लघु आ रहा है तो ये तो कौन है अपना? नी, नियम का नी है ना, और नी तो किसमें जाएगा? हरिणी में जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। आगे बढ़ते हैं। हरिणी हो गया, शिखरिणी हो गया, अब बारी है मंदाक्रांता छंद की। मंदाक्रांता अंबुधिरस नगेह मोभनौ तौ ग युग्मम। लक्षण याद करना ही नहीं है। इतने रटने पड़ते थे इन लक्षणों को कि मुंह टेढ़ा हो जाता था। मोभनौ, आ रहा है समझ में? इतने मुश्किल हैं, फिर भी एग्जामिनेशन हॉल में जाके रसे रुद्रेश चिन्ह में यमन सब लाग घुस जाता था। सेकेंड ईयर का एक्सपीरियंस बता रही हूँ। सेकेंड ईयर में 200 में से एक सौ अट्ठानवे नंबर है मेरे। आपको कभी सुनाऊँगी संस्कृत लेने का किस्सा भी। मेरे जो ब्रदर हैं वो जगत गुरु में प्रोफेसर हैं, उनकी सारी एजुकेशन खड़गदा से हुई है। सुनाई देते हैं, दो मिनट की बात है ना। उनकी सारी एजुकेशन क्या है, खड़गदा से हुई है। और खड़गदा में तो ऐसा है कि धोती झब्बा पहन के बहुत ट्रेडिशनली रहना होता है। तो वहाँ भैया ने एक्चुअली वहाँ उन्होंने टॉप किया था। और तब अपना जो पीएसएसटी है, प्री बीएड शिक्षा शास्त्री टेस्ट, उसके अकॉर्डिंग बहुत मुश्किल से चयन होते थे, बहुत सालों पहले की बात है। फिर उनका सिलेक्शन हुआ था तिरुपति में, तिरुपति से बीएड करने के लिए। अब वो तिरुपति गए, तब कम्युनिकेशन के बहुत ज़्यादा साधन नहीं थे, फ़ोन नहीं थे। हमारा फ़ोन भी पड़ोस वाले घर में आता था। आ रहा है समझ में? फ़ोन नहीं थे, कम्युनिकेशन के साधन नहीं थे। तो फिर भैया से मैंने कहा कि मैं फर्स्ट ईयर का फॉर्म भर रही हूँ, क्या सब्जेक्ट लूँ? तो भैया ने मुझसे कहा कि संस्कृत ज़रूर लेना। मैंने कहा संस्कृत मुझे बिल्कुल नहीं आता है, मैं संस्कृत नहीं लूँगी। फिर भैया ने कहा मेरी बात मानना, संस्कृत लेना ही है तुम्हें, दैट इज ऑर्डर. अब ऑर्डर मिल गया है तो लेना ही है, भले आता है नहीं आता है। मैंने कहा वहां से मुझे ये प्रॉमिस करो कि यदि मैं इस बार फेल हो गई संस्कृत में तो मुझे क्या है कि आप फिर ये सब्जेक्ट लेने के लिए बाउंड नहीं करोगे। मैंने कहा वहां से लिख के भेजो एक पेपर पे और नीचे अपने साइन करके भेजो। वहां से एक लेटर आया तिरुपति से, जिसमें लिखा था कि यदि भावना तुम संस्कृत में फेल हो गई फर्स्ट ईयर में तो सारी जिम्मेदारी मेरी रहेगी। आ रहा है समझ में? वो एक लेटर आया, उस लेटर को मैंने लेमिनेशन करवाया, वो मेरे पास आज भी पड़ा हुआ है। उस लेटर को लेमिनेशन करवा के मैंने रखा हुआ है, उनके सिग्नेचर हैं उस पे। और फिर मैंने, भैया ने कहा लेकिन मेहनत बहुत करनी है, और उतनी मेहनत की कि मैं आपको बता दूं कि एग्जाम के जस्ट एक पहले वाली नाइट को लाइट चली गई थी, हॉस्टल में रहते थे हम लोग, लाइट चली गई थी, ट्वेंटी फोर आवर तक लाइट नहीं आई। मोमबत्ती का एक पैकेट खरीद के लाए, दस मोमबत्तियां खत्म कर दी पूरी रात में। आ रहा है समझ में? नंबर आए दो सौ में से एक सौ अट्ठानवे, फर्स्ट ईयर की बात कर रहे हैं, दो सौ में से एक सौ अट्ठानवे नंबर आए। फिर इतना प्रेम हो गया संस्कृत से कि गर्मी की छुट्टी में मेरा संस्कृत का कोर्स पूरा हो जाता था। आ रहा है समझ में? फर्स्ट ईयर में पास हो गए जून में, जून में ही बुक्स लेकर अपने सीनियर से कांटेक्ट करके जून में ही बुक्स लेकर जुलाई में कॉलेज आओ, इससे पहले संस्कृत खत्म। एवरी ईयर ये किया है मैंने।
एमए फाइनल के रिजल्ट से पहले नेट क्लियर कर लिया। आ रहा है समझ में? बहुत बड़े बड़े अचीवमेंट्स लिए फिर, और संस्कृत में ही फिर फ्यूचर बनाना है। संस्कृत में लोगों को सिखाना है कि संस्कृत इतनी मुश्किल नहीं है। मुश्किल है अब? मुश्किल नहीं है ना? संस्कृत बहुत इजी है, बहुत प्यारा सब्जेक्ट है। पता नहीं लोग इसको कैसे बोझ बनाकर पढ़ते हैं। तो बहुत इजी सा सब्जेक्ट है, बहुत प्यारा सब्जेक्ट है। और इसीलिए मैं प्रॉमिस करती हूँ कि मेरे पढ़ाने का टेक्निक ये है, इसीलिए हम ला सकते हैं कितना, 300 में से 290, दो सौ बानवे, दो सौ पिचानवे ला सकते हैं हम। अब मुश्किल नहीं है। है मुश्किल नहीं है ना? चलो आगे पढ़ते हैं। कहाँ बात कर रहे थे हम लोग? हरिणी छंद की बात कर रहे हैं। हरिणी छंद पढ़ लिया हमने, ठीक है, लक्षण कर लिया था। अब लक्षण में कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। अब क्या करना है? अंबुधि, ये आपकी कौन है? अंबुधि। अंबुधि यानी कौन? सागर। और यहाँ संस्कृत वाले कितने सागर की बात कर रहे हैं? चार सागर की बात कर रहे हैं। यहाँ पर लिखा है रस, रस अपना कितना? वही छह। नग यानी कौन? पर्वत। पर्वत अपने पुनः कितने? सात। और वैसे भी मंदाक्रांता यानी मंद, मंद में तो अपन को स्टार्टिंग चार से ही करनी थी। आ रहा है समझ में? मंदाक्रांता यानी कि मंद, मंद तो अपना चार छह सात ही था, छह चार सात तो अपना कौन है? हरिणी है ना। लिखें, यदि अंबुधिरस नगे मो भनऊ, ऐसा आ गया, अंबुधिरस नगई मो भनऊ ऐसा आ गया तो क्या करते? अंबुधि यानी चार, रस यानी कितना? छह, नग यानी पर्वत कितना? सात। हो जाएगा ये भी। बोर्ड पर आ जाओ। यदि by the way, by the way ऐसा आ गया, देखो अंबुधि रस नग आ गया, कोडवर्ड आ गया तो, तो आप काम कर पाओगे आराम से, ठीक है। यदि ऐसा आ गया मगण भगण नगण तगण तगण और ग युग्मम यानी कौन? दो गुरु, ऐसा बाय the way आ गया तो भी क्या करते हैं हम? एक दो तीन चार पांच, पांच तो अपने कौन है? इंटू तीन, पांच इंटू तीन तो कौन? पंद्रह, और अपने दो कौन है? गुरु, पंद्रह और दो कितने? सत्रह। और सत्रह में पहले कौन? मो यानी कौन? मगण। मो यानी ओ, ओ यानी कौन? गुरु है ना।
आ रहा है समझ में? आराम से कूल माइंडेड होके सोचो। यदि एग्जामिनर ने अपन को दे दिया मो भनऊ त युग त, तौ ग युग्मम, ऐसा किस छंद में आएगा? कैलकुलेशन करने आ रही है। म भ न त त कितना हो गया? म भ न त त यानी कितना? पांच गण। पांच गण यानी इंटू तीन बराबर कितना? पंद्रह। और ग युग्मम, ग यानी गुरु, युग्मम यानी युग्म यानी जोड़ा, युग्म यानी क्या? जोड़ा। तो कितना? पंद्रह और दो सत्रह। सत्रह में देखो सबसे पहले मो आ रहा है। मो यानी कौन? मगण। मगण यानी कौन? गुरु। और सत्रह पे गुरु यानी तो अपना मंदाक्रांता ही था। सत्रह पे गुरु तो कौन था? मंदाक्रांता ही था ना। तो जो देना है देने दो। अंबुधीरस नग दे दिया तो भी ओके, मो भनऊ तऊ ग युग्मम दे दिया तो भी ओके, यति दे दी बाय the वे चार छह सात तो भी कोई हेडेक नहीं, चार छह सात यति दे दी ना तो भी कोई हेडेक नहीं। और यदि अपन ने अपन से पूछ लिया कि सप्तदश वर्णात्मक छंद कौन सा नहीं है तो भी हरिणी शिखरिणी मंदाक्रांता तो है, नेक्स्ट जो भी होगा वो नहीं होगा। लिख दीजिए फास्टली, शुरू करें। हरिणी, शिखरिणी और मंदाक्रांता, ठीक है। मंदाक्रांता छंद का अपन को उदाहरण देना है ना। मंदाक्रांता छंद किस प्रकार के एटमॉस्फेयर में आएगा? कैसा एटमॉस्फेयर होना चाहिए मंदाक्रांता छंद के लिए? वर्षा ऋतु और वियोग। मंदाक्रांता छंद मुख्य रूप से कहाँ प्रयुक्त हुआ है? तो मेघदूतम में। मेघदूतम का नाम लेके पूछेंगे कि मेघदूतम में कौन सा छंद प्रयुक्त हुआ है तो मंदाक्रांता, क्योंकि वहां वर्षा ऋतु भी है और वियोग भी है। ठीक है, यहाँ पर आगे बढ़े। कहाँ बात कर रहे थे हम लोग? मंदाक्रांता के उदाहरण की।
कश्चित कांता विरह गुरुणा स्वाधिकारात प्रमत्तः। मंदाक्रांता छंद का पहला श्लोक, मंदाक्रांता छंद का मंगलाचरण है ये। कश्चित कांता विरह गुरुणा स्वाधिकारात प्रमत्तः। मेघदूतम का, मेघदूतम का पहला श्लोक है कश्चित कांता विरह गुरुणा स्वाधिकारात प्रमत्तः। मेघदूतम का प्रथम श्लोक है ये, रहेगा याद? मेघदूतम का पहला श्लोक है। मेघदूतम की स्टोरी को यहाँ पर थोड़ा सा बताया है, देखो बोर्ड पर आ जाओ जल्दी से। कश्चित यानी कोई, कश्चित यानी कोई, स्व अधिकारात प्रमत्तः, अपने कार्य में प्रमत्त यानी आलस्य करने के कारण, कोई व्यक्ति अपने कार्य में आलस्य करने के कारण कांता यानी पत्नी से विरह यानी अलग हो गया, गुरुणा यानी बहुत अधिक दिनों के लिए। अरे समझ में? ऐसी तो बात थी। कोई व्यक्ति अपने कार्य में आलस्य करने के कारण अपनी पत्नी से बहुत ज्यादा दिनों के लिए क्या हो गया था, अलग हो गया था। साहित्य नहीं पढ़ा है आप में से कुछ स्टूडेंट ने मुझसे, फिर जैसे ही ग्रामर होगा ना, ग्रामर के बाद साहित्य रिटर्न होके आएगा तो आप उस समय पढ़ेंगे, है ना। साहित्य में भी बहुत अच्छी स्टोरी के माध्यम से मैंने पूरा साहित्य याद करवाया है। और किसी भी कवि की जीवनी को विद इन वन लाइन में, एक लाइन याद है तो पूरे कवि की कहाँ जन्मा, कहाँ रहा, कौन माता पिता, कितने ग्रंथ लिखे, वो ग्रंथ लिखा उसमें कितने सर्ग हैं, किस राजा के राज्याश्रय में रहा, कहाँ उसका मूल निवास स्थान था, वो सारी की सारी एक लाइन में हमने याद की। एक लाइन की ट्रिक यानी कि पूरा व्यक्ति का व्यक्त, कवि का व्यक्तित्व और कृतित्व याद किया है हमने, है ना। तो ट्रिकी तरीके से वो भी बहुत अच्छे से किया है। चलिए आ जाए, हम बात कर रहे हैं किसकी, मेघदूतम के प्रथम श्लोक की, कि कश्चित कांता वीर गुणा स्वाधिकारात प्रमत्तः। देखिए ये अनसीन लाइन में यदि आ गया और इसमें से पूछे इसमें कौन सा छंद है, छांटते हैं। चलिए पूरे अक्षर गिनने हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ठीक, सत्रह वर्ण है, कोई प्रॉब्लम नहीं।
क की मात्रा क्या होगी? क अपने आप में कौन है? लघु है, लेकिन क के पीछे कौन है? आधा श है, जो कि इसको क्या बना देगा? गुरु। ची की बात करेंगे, ची लघु था, ची की मात्रा कैसी है? छोटी, यानी कि कौन था? लघु, लेकिन त हलंत के कारण ची कैसा बन गया? गुरु। फिर अपना आ गया कौन? का। का यानी कि कौन? गुरु। सत्रह पे तीनों गुरु हैं यानी कि मगण है, सही बात है। सत्रह पे तीनों गुरु हैं यानी कि कौन है? मगण है। सत्रह पे तीनों गुरु यानी कि कौन? मगण। और मगण यानी कि कौन? मंदाक्रांता। ये मंदाक्रांता छंद में निबद्ध है और मेघदूतम का पहला श्लोक है। बढ़े आगे। गुरुद्वयम कस्मिन छंदसी आयति। दो गुरु अंत में कहाँ कहाँ आते हैं? ग्यारह चौदह मंदाक्रांता, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, आगे बढ़े। मंदाक्रांता भी हो गया, यानी कि हमारा सत्रह वाला पोर्शन भी खत्म हुआ। ठीक है, हरि शिखर पे मंद चल। अब बात कर रहे हैं किसकी? उन्नीस की। शार्दुल विक्रीडितम छंद कितना? नवदश वर्णात्मक। और शार्दुल यानी कि शेर, शेर तो अपने जंगल में एक ही होता है, जंगल का राजा एक ही होगा, तो अपन कहेंगे अंते गुरु। हो जाएगा याद, अंत में एक ही गुरु आएगा। गुरुद्वयम भी याद है, लघु गुरु भी याद है, तीनों यतियां याद है ना, फासले रिकॉल करें। अंत में एक गुरु कहाँ आएगा? शार्दुल विक्रीडितम में, क्योंकि जंगल का राजा एक ही हो सकता है। और शार्दुल यानी कौन? शेर। हम बात कर रहे थे किसकी? एक लघु और एक गुरु दोनों कहाँ आएंगे? हरिणी शिखरिणी, याद है। फिर हम बात कर रहे थे गुरुद्वयम कहाँ कहाँ आएंगे, तो ग्यारह चौदह मंदाक्रांता। ठीक है, संस्कृत घर जाके याद करने की जरूरत है क्या? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। शार्दुल विक्रीडितम हिंदी लिखें फास्टली, स्पष्टीकरण। अच्छा, लक्षण लिखना बा, बाकी है।
कैलकुलेशन कर दी मैंने, आप भी कर देना। सूर्याश्व है, सूर्य कितने हैं? बारह। सूर्य यानी कि आदित्य, आदित्य कितने हैं? बारह हैं। अश्व, अश्व तो कितने थे अपने घोड़े? सात। कैलकुलेशन कर दो। म स ज स त त, छह इंटू तीन कितना? अठारह। और एक गुरु का कितना? उन्नीस। कोई भी कैलकुलेशन देते आपका सही बैठता। सब करके बोर्ड पर आ जाओ, बोर्ड पर आ जाओ। यदि हमें यति पूछता, बारह और सात पर यति कहाँ होती? बारह और सात उन्नीस, और उन्नीस पर तो अकेला कौन है आपका? ठीक है। यदि आपसे सूर्याश्वे पूछता, सूर्याश्वे पर यति कहाँ होती है, तो सूर्य यानी कितना? बारह, और अश्व कितना? सात। बारह और सात यानी कौन? उन्नीस। शार्दुल विक्रीडितम। भाई दिवे आपसे ये पूछता, म सजौ सतत गाहा, म सजौ सतत गाहा, म यानी कौन? मगण सगण जगण सगण तगण तगण, और गा यानी कौन? एक गुरु। छह छह इंटू तीन अठारह और एक उन्नीस, उन्नीस पर भी कौन? शार्दुल विक्रीडितम। आ रहा है समझ में? एकोनविंशति वर्णात्मक छंदः कहा तो भी ठीक है, हर ऑप्शन अपना सही बैठ रहा है बिना लक्षण याद किए। बढ़े आगे। उदाहरण, हो जाएगा? पूरे अक्षर गिनने हैं, पूरे अक्षर कितने आ रहे हैं देख लीजिए। पूरे अक्षर उन्नीस आ रहे हैं क्या? उन्नीस आ रहे हैं तो कौन सा हो जाएगा आपका? शार्दुल विक्रीडितम हो जाएगा। नेक्स्ट, स्रग्धरा छंद। मृबने या नाम त्रयेण त्रिमुनि यतियुता स्रग्धरा कीर्तितेयम। बोर्ड पर आ जाइए। स्रग्धरा छंद के प्रत्येक चरण में कितने वर्ण होते हैं? इक्कीस। एक विंशति वर्णात्मक छंद है ना? ये कितने वर्णात्मक छंद होगा तो एक विंशति वर्णात्मक।
इक्कीस वर्णों वाला छंद है, एक विंशति वर्णात्मक छंद है। और यति की बात करें, इसमें यति कहाँ आती है? बोर्ड पर आ जाइए। त्रिमुनि, त्रिमुनि अपनी कौन है? यति है। यति कितने पे आएगी? प्रत्येक सात पर। त्रिमुनि यति युता, त्रिमुनि पे यति होगी, उसी को स्रग्धरा कीर्तितेयम, उसी को स्रग्धरा कहा जाएगा, कहा जाएगा। त्रिमुनि में यदि बात आ गई है कि तीन बार सात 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 आएगा, तो ये त्रयेण क्या चीज है? बोर्ड पर आ जाओ। म्र, एक शब्द है म्र, म्र यानी मगण और रगण, म और र। आ रहा है समझ में? बहुत अच्छे सुनना, लिखना नहीं है अभी। Don't move your pen please. म्र में कितने अक्षर हैं? दो। कौन कौन से? म और र, मगण और रगण। ये कौन सा अपना? भगण, नगण, यगण, यानाम। यगण आएगा कितनी बार? तीन बार। आ रहा है समझ में? यगण कितनी बार आएगा? तीन बार। ऐसा नहीं कि यगण फिर नगण, नहीं। रामाणाम यानी राम का बहुवचन, वैसे यानाम यानी य का बहुवचन, और य का बहुवचन, बहुवचन तो अनलिमिटेड होता है, तो इन्होंने य का बहुवचन लेकिन कितनी बार? तीन बार। आ रहा है समझ में? मगण, रगण, भगण, नगण, यगण और यगण तीन बार। अब कितना बाई दिवस ने ये दे दिया, यदि एग्जामिनर ने ये टुकड़ा दे दिया, देखो त्रिमुनि दे दिया तो पता है सात सात सात, त्रिमुनि किसमें आते हैं तो स्रग्धरा छंद में कर पाओगे। यदि मृबने या नाम दे दिया, कुछ नहीं करना है, मगण रगण दो तीन चार पांच छह और सात, ये तीन बार है ना, तो सात गण हो गए अपने पास। कितने गण हो गए? सात। सात इंटू तीन करना है, कितना आएगा? इक्कीस आएगा। इक्कीस यानी कौन? दस। बिना लक्षण याद किए अभी तक चल पड़े अपन, और कहीं जरूरत नहीं पड़ी कि नहीं लक्षण याद नहीं होगा तो कैसे होगा। बहुत परेशान होते हैं स्टूडेंट REET वाले, क्योंकि REET में ये ना फ्यूचर में संस्कृत है भी नहीं, फ्यूचर में संस्कृत है नहीं, होगा नहीं, और इतने याद करने तो बच्चा वहीं क्विट कर देता है कि छंद अलंकार तो मैं छोड़ दूंगा। सेकंड ग्रेड वाला बच्चा भी जो इजी है वो कर लेगा, बाकी छोड़ देगा कि इतने लक्षण याद नहीं होंगे। जो दूसरों को कठिन लगता है वही अपन को सरल करना है, वही मेरिट बनाएगा, याद रखना। जो दूसरों को नहीं आ रहा है और अपन को आ रहा है, it will build the merit, वो मेरिट बनाएगा और मेरिट में रैंक लेकर आना है इस बार। Last time second rank, Rajasthan में सेकंड रैंक थी, इस बार फर्स्ट लाके दिखा दो।
फिर बात करें, एक विंशति वर्णात्मक कौन है? स्रग्धरा। त्रिमुनि कहाँ आएगा? स्रग्धरा में। सात सात सात। मृभने आना कौन है? सात गण है। सात इंटू तीन बराबर कितना? इक्कीस। बढ़े आगे। उदाहरण। बोर्ड पर आ जाइए फास्टली, लिखकर बोर्ड पर आ जाओ। ग्रीवा भंगाभिरामम मुहु अनुपतति स्यंदने बद्ध दृष्टि। कौन से प्रसंग का है ये श्लोक? अभिज्ञान शाकुंतलम के पहले अंक में जब दुष्यंत एक छोटे से हिरण का पीछा करते हुए कहाँ आ रहा है, कहाँ प्रवेश कर रहा है, है ना? वो हिरण जो है वो आगे दौड़ रहा है, उसके पीछे कौन दौड़ रहा है? शिकार करने के लिए कौन दौड़ रहा है? दुष्यंत अपने रथ में दौड़ रहा है। तो वहां लिखा हुआ है ग्रीवा भंगाभिराम मुहु अनुपतति स्यंदने बद्ध दृष्टि पश्चार्देन प्रविष्ट भूयसा पूर्वकायम। अपना आधा शरीर, आधे शरीर को मोड़कर वो क्या कर रहा है, जैसे पीछे आगे आगे जा रहा है कौन? हिरण, और उसके पीछे दौड़ता हुआ मतलब रथ आ रहा है बहुत स्पीड से, तो वो जो हिरण है वो ग्रीवा यानी गर्दन को भंग यानी तोड़ करके अभिरामम, गर्दन ऐसे सीधी है, तोड़ करके यानी पीछे देख रहा है कि रथ कितना पास आ गया है, तो ग्रीवा भंग अभिरामम, गर्दन को तोड़कर पीछे, मुंह यानी पीछे, अनुपतति यानी पीछे से लगने वाला, स्यंदन पीछे आने वाले, स्यंदन यानी रथ पर दृष्टि टिकाए हुए। हिरण दौड़ तो कैसे रहा है ऐसे आगे, लेकिन अपनी गर्दन को तोड़ के पीछे देख रहा है, दौड़ आगे रहा है लेकिन उसकी दृष्टि कहाँ है? पीछे, कि रथ मेरे कितने पास आ गया है। अरे समझ में? अलंकार पूछते तो स्वभावोक्ति अलंकार, नेचुरल बात है, अपने पीछे भी कोई यदि क्या लेके, बंदूक लेके तो नहीं, बंदूक तो वहीं से मार देगा। अपने पीछे भी यदि कोई चाकू लेके पड़ा हुआ हो ना, तो अपन भी दौड़ेंगे, लेकिन अपनी नजरें कहाँ रहेंगी, पीछे रहेंगी ना, कि दूर हो तो थोड़ा स्पीड कम करूं, और आ ही चुका है तो भागूं फिर। आ रहा है ना समझ में? तो ये नेचुरल सी बात है, किसी मनुष्य के साथ भी यदि एक्टिविटीज होंगी तो वो भी ऐसा ही बिहेवियर करेगा जैसा कि अभी कौन कर रहा है, हमारा हिरण का छोटा सा बच्चा कर रहा है। तो स्वाभाविक सी बात है, नेचुरल बात है, इसमें कोई बहुत ज्यादा डेकोरेशन नहीं किया है। नेचुरल बात है कि सामान्यतया ऐसा ही होता है कि पीछे से जब कोई बहुत ज्यादा आक्रमण करने के लिए कोई आ रहा है, यदि कोई हथियार लेकर आ रहा है तो अपन क्या करते हैं, पीछे पलट के देखते हैं, शरीर आगे दौड़ रहा है और गर्दन कहाँ है, पीछे। ठीक है, अलंकार पूछते तो स्वभावोक्ति अलंकार, और छंद पूछा है तो काउंट कर लेंगे, गिनने पर कितने आ रहे हैं, उन्नीस, तो छंद कौन सा, सॉरी इक्कीस, तो छंद कौन सा आपका, ठीक है बिल्कुल इक्कीस हो रहे हैं, एक विंशति हो रहे हैं, यानी कि कौन, स्रग्धरा छंद। ठीक है, आठ से शुरू करके इक्कीस तक की यात्रा को पूरा किया, सही बात है ना, आठ से शुरू किया, आठ से इक्कीस तक आ गए। लास्ट फाइव मिनट और लूंगी। आर्या छंद, छंद समाप्त करें ताकि कल चैलेंज के लिए तैयार होना है फिर, सही है ना? छंद खत्म करते हैं आज, आ जाओ फास्टली। छंद का नाम है आर्या छंद, हो जाएगा। छंद का नाम है आर्या। इतनी बड़ी हेडेक हमने ली नहीं, हमने तो बारह अठारह बारह पंद्रह कर दिया बस। आ रहा है समझ में? याद करना होता था पहले, यस्या पादे प्रथमे द्वादश मात्रा, हेडेक लेनी ही नहीं है हमें तो। एक दो तीन चार बारह अठारह बारह पंद्रह, बस ये इतना सा कैलकुलेशन करने पर हर प्रश्न सही होगा।
बढ़े आगे, कुछ भी नहीं करना। यस्या पादे प्रथमे, जिसके प्रथम पाद में द्वादश मात्रा है, तो बिल्कुल अपना बारह ही है। तथा तृतीय अपि, तीसरे चरण में भी बारह मात्रा है। अष्टादश द्वितीय, द्वितीय चरण में अठारह है। चतुर्थ के पंचदश, चौथे में पंद्रह है। सा आर्या, वही आर्या है। कोई भी लक्षण याद नहीं करना। अपनी सीरीज क्या है? बारह अठारह, बारह पंद्रह, इतना सा याद करना है। क्या है उदाहरण? अब देखो आर्या छंद होगा, वैसे कभी पूछा नहीं गया है, पूछेंगे तो कितने चरण देना अनिवार्य होगा? चारों के चारों। आ रहा है समझ में? चारों के चारों जब वो देगा, अच्छा दो देगा तो हमारा डाउट है उपजाति पे, सही बात है। दो देगा तो हमारा डाउट किस पे? उपजाति पे है, क्योंकि दो में आर्या नहीं बन सकता। फिर हमें तो चारों देगा तो डाउट होगा कि आर्या है, चारों हैं आर्या है तो ऑप्शन में आर्या है तो फिर अपन आर्या पे काम करेंगे, अदरवाइज तो एक सिंगल लाइन से ही छंद छट जाता है, ठीक है ना। चलिए आ जाइए उदाहरण की बात कर रहे हैं।
शुरू करें, बोर्ड पर आ जाइए जल्दी से। अक्षर नहीं गिनने इस बार, मात्रिक छंद है, मात्राएं गिननी पड़ेंगी, ठीक है। बारह अक्षर नहीं गिनने, बारह मात्राएं गिननी पड़ेंगी। बोर्ड पर आ जाओ जल्दी से। मात्राएं आपको बोलनी फास्ट लिए ना, बिना रुके, बिना पलक झपकाए और बिना सांस लिए। आ रहा है समझ में? मात्राएं बोलनी फास्टली। आ यानी गुरु, लघु लघु गुरु गुरु लघु। षटकोण का जो श है वो संयुक्त व्यंजन नहीं है, है ना? वो संयुक्त व्यंजन तो नहीं है, तो शा तो कौन रहेगा? लघु, और शा पे बिंदी है तो गुरु। नेक्स्ट, लघु गुरु। विज्ञानम का जो वी है कौन रहेगा? वो गुरु रहेगा ना, क्योंकि पीछे क्या आ रहा है? ज्ञ आ रहा है। ज्ञ अपने आप में कौन? गुरु। न के पीछे अर्धवर्ण है तो ठीक है, क्लियर? कंफ्यूज मत होना आप। शंकर का जो श है वो तो कौन है? लघु है ना, लेकिन पीछे वाले क्ष के कारण क्या हो जाएगा? गुरु। ये कौन? लघु। ये ये भी ठीक है, गुरु। आ रहा है समझ में? आ की मात्रा कैसी? गुरु। म लघु है। देखो मैंने क्या कहा, जब भी लघु गुरु लगाओ ना, इसके पहले दो काम करने हैं, ऊपर और पीछे। ऊपर देखना कुछ है तो नहीं, या फिर देखना पीछे कोई है तो नहीं। अब म लघु होती भी कौन है? गुरु है। या लघु होती भी कौन है? गुरु है, क्योंकि प्र का प्र क्या कर रहा है? चुभ रहा है ना, चुभ रहा है तो गुरु हो जाएगी। प्र अकेला लघु था, लेकिन गुरु या लघु, या पे अनुस्वार है तो गुरु, गुरु और गुरु। बहुत अच्छी, बहुत मजेदार टॉपिक समाप्त होने जा रहा है।
कहाँ बात कर रहे हैं? अब हमको गिनना है कि गुरु यानी दो और लघु यानी एक। गिनते हैं फास्टली, आप अपनी कॉपीज में करते रहना, मुझे थोड़ा सा फ्री कर दो। आ यानी कौन? दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। यस्या पादे प्रथमे द्वादश मात्रा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। अष्टादश द्वितीय। क्लियर? नेक्स्ट। एक, दो, तीन, चार। तथा तृतीय अपि। यस्या पाद, पादे प्रथमे द्वादश मात्रा तथा तृतीय अपि अष्टादश द्वितीय। ठीक है, अब दो, चार, छह, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चतुर्थ के पंचदश सा आर्या समाप्त हुआ। क्लियर? आर्या समाप्त हुआ, लिख दीजिए बहुत अच्छे से। भोगी देखो, बहुत अच्छा प्रश्न है ना। मालिनी में यति कहाँ आएगी? भोगी लोके पे आएगी। अपना स्थान ससम्मान ग्रहण कर लो। कहाँ बात कर रहे थे? मालिनी में यति कहाँ आएगी? बहुत अच्छा प्रश्न है। पहले कौन आ रहा है अपना? भोगी। भोगी यानी कितना? भोगी यानी कितना? आठ। फिर क्या आ रहा है अपना? लोके। लोक यानी कितना? सात। तो पूरे अक्षर आठ होंगे, फिर कॉमा लगाओ। फिर क्या करना है? सात आएँगे और फिर फुल स्टॉप आ जाएगा, पूर्ण विराम आ जाएगा। लिख दीजिए फास्टली। वर्णिक छंद, मात्रिक छंद, सभी प्रकार के छंद समाप्त हो चुके हैं, ठीक है। ये अंतिम छंद था जो कि हमें पढ़ना था, ये भी समाप्त हो चुका है। क्लियर? अब कल मिलेंगे एक चैलेंज के साथ, ठीक है ना। केवल और केवल अनसीन लाइंस होंगी आपके पास, और उन अनसीन लाइन को विथ टाइमर। कल, अच्छा कल कितने लोग नहीं आने वाले हैं? सबको आना है ना, क्योंकि जितना आपने पढ़ा उसकी प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी। बिना अभ्यास के तो जो सेनापति ना वो भी हार जाता है। तो कल अभ्यास वाला दिन है, आना ही है, टाइमली आना है, ठीक है। और अनसीन लाइंस बहुत सारी आएँगी और फास्टली आपको क्या करना है, उसमें से छंद छांटना है विद इन अ मिनट, ठीक है। मिलते हैं कल सेम क्लास। ओके।